देखिए सीआरपीसी चल रही थी और उसमें आपका 299 तक कल बताया गया था। मैं जो क्लास चल रहा है आपका दूसरे दिन उसका वीडियो अपलोड किया जा रहा है। जो लोग ना आए हो अपना वीडियो से भाई एक बार देख लें क्रैश कोर्स। प्रयास ये किया जा रहा है कि आज जो क्लास चले वो कल तक अपलोड हो जाए, क्योंकि एग्ज़ाम का समय है। तो जो लोग ना आ पा रहे हों आपका एक बार वीडियो से इधर का लेक्चर ज़रूर पढ़ लें। आइए देखा जाए आपका 200, अभी 300 से लेकर 300 बताया जाएगा। आइए आपका 328 से निकालिए भाई, 328 सेक्शन आपका 328 से। वैसे कभी इस चैप्टर अध्याय 25 चित्त विकृत अभियुक्त व्यक्तियों के बारे में उपबंध, यानी कि जो व्यक्ति, जो पर्सन अनसाउंड माइंड है या विकृत चित्त हैं, तो उसके लिए जो ट्रायल के दौरान क्या किया जाएगा, इसके लिए प्रावधान आपका अध्याय 25 में दिया गया है और धारा 328 से लेकर और तीन सौ उनतालीस तक। वैसे अब तक के इतिहास में यूपी में कभी भी कोई क्वेश्चन नहीं बना है, लेकिन एक बार बिहार जे में ये जो विचारण है अध्याय 25 का, माने क्या किया जाएगा, ये मेंस में ज़रूर बना है, लेकिन यूपी में आज तक कभी भी कोई क्वेश्चन नहीं बना। तो मान लीजिए कि आपका बनता भी है तो सामान्य क्वेश्चन बनता है कि अगर ट्रायल के दौरान कोई एक्यूज या अभियुक्त है और वह चित्त विकृत है तो क्या किया जाएगा, तो विचारण को स्थगित किया जाएगा और सिविल सर्जन से परीक्षा कराई जाएगी। परीक्षा के बाद रिपोर्ट मांगी जाएगी और अगर सिविल सर्जन यानी कि डॉक्टर ये कहता है कि ये अनसाउंड माइंड पर्सन है, बैठिए, तब ऐसी दशा में आपका या तो पागल खाने भेजा जाएगा या उसके घर वालों को, नातेदारों को इस गारंटी पर दिया जाएगा कि आप देखभाल करिए और ये अनसाउंड माइंड पर्सन न तो अपने को कोई नुकसान पहुंचा पाए न दूसरों को। ये गारंटी ली जाएगी घर वालों से। और आपका समय समय पर सर्जन या डॉक्टर की रिपोर्ट आएगी। अगर डॉक्टर ने ये रिपोर्ट प्रेषित कर दी कि अब ये स्वस्थ हो गया है तो ट्रायल क्या किया जाएगा, शुरू किया जाएगा।
ये आपका तब होगा जब विचारण के दौरान कोई व्यक्ति अपराध का अभियुक्त हो और उस समय क्या हो, अनसाउंड माइंड। भले अपराध करते समय वह पागल हो या न हो, ये किस स्टेज में पागल हम बता रहे हैं, आपका जांच या विचारण दोनों में लागू होगी। तो ये चैप्टर आप छोड़ सकते हैं, बस आपका कंसेप्चुअल अगर आए तो किसको सौंपा जाएगा, किससे रिपोर्ट मांगी जाएगी, ये जरूर याद रखें। नातेदारों को या घर वालों को भी सौंपा जा सकता है कि नहीं, तो आपका जवाब रहेगा सौंपा जा सकता है। अब अगला अध्याय आइए, अध्याय 26। अध्याय 26 से एक क्वेश्चन प्री में बनने का चांस रहता है, यानी कि मान के चलिए कि इधर से आपका चांस रहता है सात आठ छः सात धाराएं याद रखिएगा, पूरा इधर नहीं पढ़ा जाता। एक क्वेश्चन आपका बनने का अध्याय 26 से चांस रहता है। अध्याय 26 में है न्याय प्रशासन पर प्रभाव डालने वाले अपराधों के विषय में, यानी कि ऐसे ऑफेंस जो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस पर प्रभाव डालते हैं, जैसे कि न्यायालय कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट हो गया, ये भी न्याय प्रशासन पर प्रभाव डालते हैं। जैसे कि न्यायालय में फॉल्स एविडेंस देना, यानी कि झूठी गवाही देना या मिथ्या कथन करना, यानी कि झूठी गवाही अगर न्यायालय में, तो ये जो ऑफेंस हैं ये भी न्याय प्रशासन पर ही प्रभाव डालते हैं। यहाँ जो आपको सतर्क रहना है, पहला जो इस चैप्टर को जब भी पढ़िएगा, एक तो आपका सेक्शन CRPC 195 कवर करिएगा, सेक्शन 195 के साथ आईपीसी की भी कुछ धाराएं पढ़िएगा। एक दो उदाहरण हम बता रहे हैं, जैसे कि मिथ्या साक्ष्य देना 191 में आपका परिभाषित है, मिथ्या साक्ष्य गढ़ना या रचना 192 में, सेक्शन भी याद रखिए मिलाने के लिए आता है, आईपीसी की धारा। मिथ्या साक्ष्य गढ़ना या आपका देने के लिए सामान्य सजा यानी कि साधारण दंड 193 में, और इसके गंभीर रूप है 194, 195, 195 है, 196 इधर गंभीर रूप है, अभी बताया भी जाएगा आपका, मैंने आईपीसी में ये अभी बताया नहीं गया है।
तत्पश्चात दूसरा ये देखना है कि अगर न्याय प्रशासन पर प्रभाव डालने वाले अपराध किए गए हैं, यानी कि एक उदाहरण के रूप में मिथ्या साक्ष्य न्यायालय में दिया गया है, तो ऐसी दशा में हम आप कार्यवाही नहीं कर सकते, न्यायालय स्वयं कार्यवाही करेगा। न्यायालय, वह न्यायालय या न्यायालय द्वारा प्राधिकृत न्यायालय का अधिकारी लिखित में इसके लिए कंप्लेंट करेगा, परिवाद करेगा। तो किस धारा में ये प्रावधान है <laughs> कि संज्ञान ऐसे अपराधों का तभी लिया जाएगा जब न्यायालय स्वयं परिवाद करे, हम आप नहीं, कौन करेगा? <laughs> न्यायालय या न्यायालय द्वारा प्राधिकृत अधिकारी करे, मौखिक परिवाद नहीं, यहाँ भी सतर्क रहिए। लिखित में ये कौन सी धारा में प्रावधान है? 195 सीआरपीसी। तो जो एक सौ पंचानवे सीआरपीसी में परिवाद किया गया है उसके लिए क्या प्रोसीजर अपनाया जाएगा, वह प्रोसीजर या उस प्रक्रिया का उल्लेख ही अध्याय 26 में किया गया है। धारा 340 से लेकर और 300 आपका बावन तक, तीन सौ बावन तक, यानी कि 12 धाराएँ इधर हैं। अब देखिए, अब सही रहेगा कंसेप्चुअल क्वेश्चन जो आ सकता है। पहले कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया कि यह अध्याय कब लागू होगा, तो एक सौ पंचानवे वाले मामले में, और दूसरा अगर कोई व्यक्ति न्यायालय की क्या किया है, अवमानना। अब देखिए आपका 340 धारा देखिए, धारा 195 में वर्णित मामलों में प्रक्रिया क्या होगी। तब 195 ना पूछिएगा क्या है, क्योंकि अभी बताया गया कि एक सौ पंचानवे में क्या है। तो देखिए, अब जब किसी न्यायालय को उससे इस निमित्त किए गए आवेदन पर या अन्यथा यह राय है कि न्याय के हित में यह समीचीन मतलब आवश्यक है कि सेक्शन 195 की उपधारा 1 के खंड ख में निर्दिष्ट किसी अपराध की, यानी कि वही मिथ्या साक्ष्य देना इत्यादि दस्त इत्यादि की, जो उसे यथा स्थिति उस न्यायालय की कार्यवाही में या उसके संबंध में या न्यायालय की कार्यवाही में पेश की गई या साक्ष्य में पेश की गई दस्तावेज के बारे में किया हुआ प्रतीत होता है, जाँच की जानी चाहिए। तब ऐसा न्यायालय ऐसी प्रारंभिक जाँच के पश्चात यदि कोई हो जैसी वह आवश्यक समझे, यानी कि प्रारंभिक जाँच करेगा कि क्या हमारे न्यायालय में फर्जी दस्तावेज दिया गया है कि नहीं, दस्तावेज दस्तावेज से संबंधित कोई अपराध किया गया है कि नहीं, या क्या झूठी गवाही दी गई है कि नहीं, या झूठा साक्ष्य रचा गया है कि नहीं। ये या तो आप परिवाद नहीं कर सकते, फिर हम बता रहे हैं आप एप्लीकेशन दे सकते हैं कि हजूर ऐसा हुआ है और आप क्या करिए, कार्रवाई। या न्यायालय आप पर एप्लीकेशन नहीं देते तब भी न्यायालय सुमोटो से भी कार्रवाई करता है। तो न्यायालय पहले प्रारंभिक जांच करेगा और उसके बाद जांच में वह पाता है कि हाँ ऐसा अपराध लग माने प्रतीत होता है किया गया है, तो स्वयं लिखित में क्या करेगा, परिवाद करेगा और आगे कार्यवाही बढ़ाएगा, यानी कि अभियुक्त को तलब किया जाएगा, तमाम बातें होगी, उतना नहीं पढ़ना है। इसके बाद आपका ये 340 से कम क्वेश्चन बनता है, ये मैं बता दूं। फिर आपका 341 यानी कि अगर न्यायालय ने परिवाद किया है स्वयं तो इसकी अपील कर सकते हैं। अपील कहाँ कर सकते हैं, तो उस न्यायालय में कर सकते हैं जहाँ की अपील ऐसे न्यायालय से होती है, जैसे मजिस्ट्रेट का न्यायालय है तो सत्र न्यायालय में सामान्यतः सत्र न्यायालय ने ऐसा किया है तो हाई कोर्ट में, और हाई कोर्ट ने किया है ऐसा तो कहाँ अपील कर सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट। तीन सौ इकतालीस भी, तीन सौ बयालीस छोड़ दीजिए, तीन सौ तैंतालीस आपका कह सकते हैं कि छोड़ दीजिए। अब जो क्वेश्चन बनता है थ्री फोर फोर, यहाँ से अंडरलाइन करिए। पहला जो आपका चांस रहता है इधर से बनने का, आपका थ्री फोर फोर से क्वेश्चन बनता है, मिथ्या साक्ष्य देने पर विचारण के लिए संक्षिप्त प्रक्रिया, यानी कि आपका अगर सत्र न्यायालय या फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट किसी मामले में अंतिम आदेश देता है, अंतिम निर्णय देता है और उसे लगता है कि हमारे न्यायालय में दस्तावेज से संबंधित अपराध किया गया है या मिथ्या साक्ष्य दिया गया है, तो कोर्ट ऑफ सेशन या फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट उसका स्वतः संज्ञान ले सकता है और स्वतः संज्ञान लेकर मामले में आगे कार्यवाही कर सकता है। और अगर वह उचित समझे तो समरी ट्रायल कर सकता है उस मामले का, संक्षिप्त विचारण कर सकता है। लेकिन आपका पिछले लेक्चर में ही बताया गया कि जब समरी ट्रायल होता है तो दंड की मात्रा आपका सीमित हो जाती है और अधिक कितने से अधिक दंड नहीं दिया जाएगा, तीन मास। क्लास वाइज याद करके जाइएगा, दो सौ बासठ के पहले क्लास में था कि दूसरे क्लास में? दूसरे में। पहला भी पूछा गया था उत्तराखंड में कि संक्षिप्त विचारण में कौन सी सामान्यतः प्रक्रिया अपनाई जाती है, बताया गया था कौन सी प्रक्रिया, समन वाली। दंड कितना से अधिक नहीं दिया जा सकता क्लास टू में, तीन माह से। भाई ये याद किए रहेगा। इसके बाद आपका यानी कि को आपका क्वेश्चन ये बन सकता है कि क्या कोर्ट ऑफ सेशन या सत्र न्यायालय संक्षिप्त विचारण अपनाता है कि अपना सकता है कि नहीं अपना सकता है, लेकिन मामला किसमें आना चाहिए, थ्री फोर फोर। लेकिन ये भी याद रखिए अगर संक्षिप्त विचारण अपनाता है तो निचली लाइन बताती है स्पष्ट रूप से कि कितना से अधिक दंड नहीं दे सकता, तीन माह से अधिक का दंड दिया जाएगा कि नहीं, नहीं दिया जाएगा। और स, आपका कह सकते हैं विचारण की प्रक्रिया संक्षिप्त विचारण करता है तो क्या होगा, तो वही होगी जो समरी ट्रायल के लिए दी गई है। तो फिर एक बार याद रखिए, समरी ट्रायल अध्याय 21 में है, धारा 260 से दो सौ पैंसठ, सत्र न्यायालय या फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट सामान्यतः वही प्रक्रिया क्या करेंगे ऐसे मामलों में अपनाएंगे। यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बनता है। इसके बाद आपका 345 अवमान के कुछ मामलों में प्रक्रिया, यानी कि अगर आपने न्यायालय के आदेश का पालन नहीं किया या न्यायालय की अवमानना की है तो उसके लिए 345 में प्रक्रिया दी गई है। आपका न्यायालय उसी दिन उठने के पूर्व ही किसी समय संज्ञान कर सकेगा और आपका कह सकते हैं, देखिए 345 से भी क्वेश्चन बनता है भाई, इसको पढ़ना पड़ेगा बेहर, क्योंकि इधर की अवधाराएं जो चार पांच हैं इधर से क्वेश्चन बनता है, छोड़ा नहीं जा सकता। तीन चार धाराओं से क्वेश्चन बनता है। आपका मेन मेन पॉइंट अंडरलाइन करते रहिए, जो बताया जाए कि यहीं आता है। पूरा इधर शब्द भले ना पढ़िए क्योंकि इधर पूरा शब्द कम देता है, मेन पॉइंट ही देता है। देखिए आपका अवमान यानी कि कंटेम्प्ट के कुछ मामलों में प्रक्रिया, पहला खंड देखिए, जब कोई ऐसा अपराध जैसे आईपीसी जैसा आईपीसी की धारा 175, 178, 179, 180 या 228 में वर्णित है, किसी सिविल दंड या राजस्व न्यायालय की दृष्टिगोचरता या उपस्थिति में किया जाता है, तो यहाँ तीनों न्यायालय हैं, चाहे सिविल न्यायालय हो या रेवेन्यू कोर्ट हो या आपका कह सकते हैं कि दंड न्यायालय की दृष्टिगोचरता माने उसके सामने या उपस्थिति में किया जाता है, तब न्यायालय अभियुक्त को आपका तुरंत अभिरक्षा में निरुद्ध कर सकता है, डिटेन कर सकता है और उसी दिन न्यायालय के उठने के पूर्व किसी समय अपराध का संज्ञान कर सकता है, माने उसी दिन संज्ञान कर सकता है और अपराधी को ऐसा कारण दर्शित करने का कि क्यों न उसे इस धारा के अधीन दंडित किया जाए, उचित अवसर देने के पश्चात अपराधी को दो सौ रुपये से अनधिक जुर्माने का और जुर्माना देने में व्यतिक्रम होने पर एक मास की अवधि के लिए आपका सादा कारावास का दंड दे सकता है। तो यही बस रकम याद रखना है 345 में आपका कितना जुर्माना हो सकता है अधिकतम 200, और जुर्माना देने में डिफॉल्ट कर जाता है तो अतिरिक्त कारावास का दंड कितना हो सकता है, एक मास, सादा की कठोर की दोनों सादा। वही लाइन याद करिएगा, आपका 200 रुपया और 200 रुपया, हेलो, दो रुपया अगर नहीं देता तो ऐसी दशा में आपका कितना दंड दिया जा सकता है, वही दो लाइन बस याद करिएगा और इसमें ज़्यादा ना पढ़िएगा। इसके बाद आइए आपका जो पूछा जाता है 348 पूछा जाता है, 348 भी पूछा गया है। माफ़ी मांगने पर अपराधी का उन्मोचन, यानी कि अगर अपराधी माफ़ी मांग ले, क्षमा मांग ले, तो जो न्यायालय ने अवमान के लिए दंड दिया है उसे छोड़ सकता है। यहाँ जो आपका सटीक आपका जोड़ना है, यहाँ जोड़ लीजिए आपका सेक्शन 362, तीन सौ बासठ की यह धारा अपवाद है। तीन सौ बासठ का यह धारा क्या है, अपवाद। इसके बाद आपका साम्या में भी हम देखेंगे, इक्विटी में भी ये इक्विटी का भी एक सिद्धांत समाहित है, लेकिन आपका सबसे पहले देखा जाए 362, तब यहाँ देखना है। तीन सौ बासठ आपका लगातार पूछी जा रही है कि सामान्यतः जब आपराधिक न्यायालय एक बार कोई निर्णय सुना दिया या आदेश दे देता है तो वह न्यायालय जिसने निर्णय सुनाया है न तो उस निर्णय में कोई परिवर्धन करेगा, न ही कोई परिवर्तन करेगा, न ही कोई संशोधन करेगा। यानी कि जो क्वेश्चन बनता है लगातार ये वर्तमान में क्वेश्चन बन रहा है कि सीआरपीसी के तहत क्या नहीं हो सकता, तो जो रिव्यू है, पुनर्विलोकन है, सीआरपीसी में नहीं है। तो कौन सी धारा पुनर्विलोकन या रिव्यू पर रोक लगाती है? यानी कि न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट अपने द्वारा पारित आदेश या दंडादेश का पुनः उस पर विचार नहीं कर सकते, ये रोका गया है। कौन सी धारा? 362। लेकिन मैथमेटिकल और क्लर्कियल त्रुटि सुधार सकते हैं, यानी कि गणितीय और लिपिकीय त्रुटि क्या कर सकते हैं? सुधार सकते हैं, ये याद रखना। लेकिन यह ला का एब्सोल्यूट रूल नहीं है। एक तो अपवाद आपका 127 सीआरपीसी में है, जहां की भरण पोषण की रकम में क्या किया जाता है? परिवर्तन। परिस्थितियां बदली तो आपका रकम भी क्या हो सकती है? बदल सकते हैं। अभी पढ़ाना भी है ये लास्ट में एक दो तीन चैप्टर जो बचेगा भाई, एक क्वेश्चन आएगा उसके लिए रोका नहीं जा सकता <laughs> पूरा आपका कानून, तो उसको बताया जाएगा। आगे देखिए, और दूसरा अपवाद है 348। अगर न्यायालय ने किसी अभियुक्त को सजा, माने किसी व्यक्ति को अवमान के लिए या कंटेम्प्ट के लिए सजा दी है और वह व्यक्ति माफ़ी मांग लेता है और माफ़ी सद्भावना में <laughs> मांगता है, दुर्भावना में नहीं, तो न्यायालय चाहे तो उसे माफ़ करके और क्या कर सकता है? छोड़ सकता है। यानी कि न्यायालय अपने ही आदेश में, निर्णय में क्या कर दिया? परिवर्तन। <clears throat> जैसे कि मान लीजिए कि सजा दी गई आपका अवमानना में, माफ़ी मांग लिया कोर्ट में, तो क्या उस अपनी निर्णय में वह न्यायालय परिवर्तन कर सकता है कि नहीं? कर सकता है।
तो आपका माफ़ी मांगने पर उन्मोचन पूछा जाता है। याद रखिएगा किस धारा में? तीन सौ अड़तालीस। इक्विटी का भी यहाँ सिद्धांत है कि साम्य की शरण में आने वाले को स्वच्छ हाथों से आना चाहिए, लेकिन अगर हाथ गंदे हैं फिर भी न्यायालय उसको सपोर्ट कर सकता है अगर वह पश्चाताप कर ले, माफ़ी मांग ले। तो तीन सौ अड़तालीस में साम्य का जो सिद्धांत है कि साम्य की शरण में आने वाले को क्लीन हैंड से आना चाहिए, इसका अपवाद है, नियम नहीं है। क्या है? क्योंकि वो गलत था, न्यायालय की अवमानना किया, फिर भी उसे क्या दे दी गई? माफ़ी। तीन सौ उनचास से क्वेश्चन आपका बना है, <clears throat> यानी कि फिर आपका भाई तीन सौ उनचास से भी खूब क्वेश्चन बना है। उत्तर देने या दस्तावेज पेश करने से इनकार करने वाले व्यक्ति को कारावास या सुपुर्दगी। यहाँ क्वेश्चन जो बना है एपीओजे में कि उत्तर देने के लिए कोई व्यक्ति बाध्य है या दस्तावेज पेश करने के लिए बाध्य है, न्यायालय के आदेश के बावजूद भी वह न तो उत्तर देता है या न तो डॉक्यूमेंट पेश करता है, तो न्यायालय उसे अधिकतम कितने दिनों के कारावास की सजा दे सकता है? पहला तो ये अंडरलाइन करिए सेवन डेज, रट कर जाइएगा। अधिकतम कितना दिन के लिए दे सकता है आपका? सात दिन। भाई इसको याद किए रहेगा, यानी कि आपका यही पूछा जाता है कि अधिकतम कितने दिनों के लिए आपका दंड दिया जा सकता है? सात दिन, और वो भी आपका कह सकते हैं सादा कारावास, यानी कि कठोर नहीं बल्कि क्या सिंपल। भाई रट कर जाइएगा। दो क्वेश्चन, उत्तर देने या दस्तावेज पेश करने से इनकार करना कहाँ दिया गया है? दो तीन सौ उनचास में। ऐसे व्यक्तियों को अधिकतम कितनी सजा दी जा सकती है? सादा कारावास, सादा कठोर भी याद रखें, सिंपल आपका इम्प्रिजमेंट अधिकतम कितना? सात दिन। बस इतना ही याद रखिए प्री के लिए। इसके बाद तीन सौ पचास में भी रकम पूछा जाता है। समन के पालन में साक्षी के न हो न साक्षी के हाजिर न होने पर उसे दंडित करने के लिए समरी ट्रायल यानी कि संक्षिप्त प्रक्रिया, यहाँ आपका जो पूछा जाता है वह रकम पूछी जाती है, गलत न हो। रकम ये पूछी जाती है कि अगर कोई गवाह है और उसको कहा गया कि हाजिर हो, हाजिर नहीं हुआ, तो क्या न्यायालय उसे दंडित कर सकता है कि नहीं? कर सकता है। और किस धारा में? 350 में। और अधिकतम दंड क्या देश कितना लगा सकता है? तो सौ रुपये तक का जुर्माना। अंडरलाइन कर लीजिए, बस एक लाइन अंडरलाइन। भाई तीन सौ उनचास में सादा कारावास सात दिन, तीन सौ पचास में कितना है? सौ रुपये। ये याद ही करना होगा, और कोई उपाय नहीं इसका। <laughs> ये जो सौ रुपया हम बता रहे हैं, और कोई इसका उपाय नहीं है वर्तमान में। प्रयास ये करिए कि जो जो कहा जाए कि याद करिए, वह क्वेश्चन ज़्यादा बने हैं। तीन सौ पचास से भी क्वेश्चन खूब बना है। आइए आगे देखा जाए। इसके बाद तीन सौ पचास के बाद आपका तीन सौ इक्यावन छोड़ दीजिएगा, तीन सौ बावन भी नहीं पूछी जाती जल्दी। अब आइए अध्याय सत्ताईस। अध्याय सत्ताईस से आपका ये मानकर चलिए कि एक कम से कम एक और अधिकतम दो क्वेश्चन बन सकता है, यानी कि अध्याय सत्ताईस से एक क्वेश्चन तो फिक्स ही रहता है। कभी काल आपका दो क्वेश्चन भी बन जाता है। वैसे जो उत्तराखंड का मॉडल है सदैव लगभग दो क्वेश्चन बनाया है, इसमें शक नहीं है। यूपी में भी जो पिछली बार आपका क्वेश्चन बना था वह निर्णय की अंतर्वस्तु कहाँ दी गई है, कंटेंट्स ऑफ जजमेंट कहाँ दिया गया है, सेक्शन मिलाने के लिए आया था तो सेक्शन आपका तीन सौ चौवन में। इधर से आपका क्वेश्चन जो बनता है, अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते हैं और अच्छे से तैयार रखना है। आपका एल एल एम स्तर पर भी बी एच यू में बना था आपका तीन सौ सत्तावन ए से थ्री फिफ्टी सेवन ए से बना था। फिर इसके पहले वाले उत्तराखंड में तीन सौ सत्तावन से बना, तो आपका फिर तीन सौ पैंसठ से बनता है। तीन सौ बासठ हम बताएंगे ही, तीन सौ बासठ अभी बताए, उससे भी ए पी ओ में बना है। यानी कि इधर से हमें लगता है कि क्वेश्चन ज़्यादा बनता है। हो सकता है कि आपका ए पी ओ में दो क्वेश्चन मिल जाए। इधर से जो आप पढ़ेंगे जजमेंट के बारे में कुछ कंसेप्चुअल क्वेश्चन भी बनते हैं और उसको हम अलग से लिखवा देंगे जहां गलती हो सकती है।
लेकिन आइए जजमेंट के बारे में आपका जो दिया गया है प्रावधान तीन सौ आपका बावन, तीन सौ तिरपन से लेकर आपका तीन सौ पैंसठ तक। अब जो क्वेश्चन बनता है, पहला क्वेश्चन तो तीन सौ तिरपन से ही बन गया था जे में कि निर्णय कहाँ दिया गया है सीआरपीसी में। फिर तीन सौ चौवन से भी बना कि निर्णय के अंतर वस्तु कहाँ दी गई है। फिर पीड़ितों को प्रतिकर की धारा में दी जाती है तो तीन सौ सत्तावन विक्टिम कंपनसेशन स्कीम कहाँ है, तीन सौ सत्तावन ए। फिर निर्णय का पुनर्विलोकन नहीं हो सकता तीन सौ बासठ। और एक क्वेश्चन और बनता है कि अगर मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट या सत्र न्यायालय कोई निर्णय देते हैं तो उसकी प्रतिलिपि वह किसको भेजेंगे, हाई कोर्ट को कि सुप्रीम कोर्ट को कि उस जिले के जिला मजिस्ट्रेट को कि इनमें से कोई नहीं। एक क्वेश्चन ये बनता है। तो किसको भेजेंगे, डीएम को। कौन सी धारा, तीन सौ पैंसठ। तो इधर से धाराएँ जो बनती हैं वो पहले बताया गया। अब अंदर से भी क्वेश्चन बनता है, अंदर वाले क्वेश्चन एक मॉडल देख लिया जाए तब शुरू किया जाए। पहला मॉडल ये बनता है कि निर्णय कैसे दिया जाएगा, ढंग क्या होगा, तीन ढंग है वो हम बताएँगे। दूसरा मॉडल बनता है कि आपका निर्णय लिख दिया न्यायाधीश, सुनाया नहीं, मर गया, तब क्या होगा। तीसरा मॉडल, निर्णय लिखा, सुना भी दिया, लेकिन निर्णय पर साइन करना या मुद्रा डालना भूल गया, तब क्या होगा, ये भी पूछा जाता है। और निर्णय कितने दिनों में सुनाया जाएगा, बंद न्यायालय में सुनाया जाएगा कि खुले न्यायालय में सुनाया जाएगा। अगला क्वेश्चन बनता है कि निर्णय सुनाते समय कब अभियुक्त की उपस्थिति आवश्यक नहीं है, ये भी क्वेश्चन बनता है, ये भी हम बताएँगे अलग से। अगला क्वेश्चन बनता है कि कब निर्णय में कारण का लिखा जाना आवश्यक नहीं है, यानी कि रीजन लिखना आवश्यक नहीं है, कब ये क्वेश्चन बनता है। फिर आपका जो क्वेश्चन बनता है कि ये कहाँ लिखा गया है कि अगर मृत्युदंड दिया गया है तो निर्णय में ये लिखा जाएगा कि इसे गर्दन में फांसी लगाकर तब तक लटकाया जाए जब तक इसकी मृत्यु न हो जाए, आपका ये भी पूछा गया है। फिर एक केस पूछा गया है, दीना उर्फ दीनदयाल बनाम भारत संघ का मृत्युदंड के ढंग या तरीके पर आधारित है कि मृत्युदंड जो ये दिया जाता है ये किस केस में वैध माना गया, तो आपका दीना उर्फ दीन दयाल। और मृत्युदंड किन मामलों में दिया जाना चाहिए, rarest of the rare, case याद रखिएगा, पूछा जाता है बच्चन सिंह या बेचन भी लिखा रहता है, बेचन या बच्चन सिंह बनाम पंजाब राज, जो मृत्युदंड दिया जाएगा रेयरेस्ट ऑफ the rare. इसके बाद आपका जो पीड़ितों को प्रतिकर निर्धारित किया जाता है तीन सौ सत्तावन ए में, वह रकम कौन निर्धारित करती है, तो विधिक सेवा प्राधिकरण करता है, या तो जिला स्तर पर या राज्य स्तर पर, ये पूछा गया है। फिर आपका पीड़ित का इलाज न करने के लिए दंड, तो तीन सौ सत्तावन सी देखेंगे, यानी कि थ्री फाइव सेवन सी, अगर दुराचार की शिकार महिला है इत्यादि तो उसका इलाज तत्काल और निःशुल्क करिए। और इसके साथ आईपीसी की धारा एक सौ छाछठ ख पढ़ा जाएगा बी। भाई भूमिका जरूरी है थोड़ा बहुत बताना कि क्या-क्या मॉडल आ सकता है, और निश्चित तौर पे क्वेश्चन बनता है भाई जिन लोगों को देना है आपका रिवीजन ही कराया जा रहा है, बस ये मानकर चलिए कि एक मेमोरी रिफ्रेश कराई जा रही है और इस समय जो लोग सुनते हैं वो ज़्यादा समय तक याद रहता है, क्योंकि तरोताज़ा रहता है, तत्काल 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 सब कुछ रहता है और स्पीड में भी रहता है, तो दिमाग अस्थिर होना चाहिए। जरा भी एक सेकेंड दिमाग इधर उधर हुआ तो एक क्वेश्चन ऊपर से ही निकल जाएगा। इस समय आपका शाम को तो और स्पीड में चलता है, सुबह तो काफ़ी स्लो चल रहा है, शाम वाली स्पीड देखेंगे तो नॉन स्टॉप में चलता है, क्योंकि सब ज़्यादातर क्या है बरसाती मेढक ही आते हैं आपका पुराने लोग, तो जितना हो तो चाह रहे हैं कि एक ही दिन में सर ख़त्म कर दें एविडेंस स्पीड बढ़ा के, लेकिन भाई एक दिन नहीं, अब आपका चार पाँच दिन कम से कम लगे कि हाँ अस्सी नब्बे परसेंट क्या हो जाए क्वेश्चन आ जाए। देखिए आपका तो निर्णय देखिए आपका तीन सौ तिरपन पहले देखिए निर्णय, हाँ, एक क्वेश्चन और, कब न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट आपका निर्णय के प्रत्येक पृष्ठ पर साइन करता है और कब केवल अंत में करता है, अंतिम पृष्ठ पर, ये भी पूछा गया है। तो जब स्वयं लिखा है तो अंतिम, और <laughs> लिपिक से लिखवाया है तो सभी पे। यही ये सब क्वेश्चन भाई जितने हम पंद्रह बीस बताए क्वेश्चन, अब इसमें गलती क्षम्य नहीं है, मैं बता दूँ इसमें गलतियाँ क्षम्य नहीं है, याद रखिए। अब देखिए एक एक धारा का बेरेक्ट शुरू किया जाए। तीन सौ तिरपन देखिए भाई आपका जजमेंट, तो पहले तो आपका हेडिंग ही पूछा गया है कि जजमेंट कहाँ है सीआरपीसी में, तो आपका तीन सौ तिरपन, इतना तो याद रहे। पहला क्लास देखिए, आरंभिक अधिकारिता के दंड न्यायालय में। आरंभिक अधिकारिता मतलब कि जो न्यायालय सबसे पहले निर्णय देता है, अपील में नहीं, रिवीजन में नहीं, ओरिजिनल जुरिडिक्शन, मूल अधिकारिता। होने वाला प्रत्येक विचारण में निर्णय पीठासीन अधिकारी द्वारा खुले न्यायालय में, तो खुला न्यायालय भी पूछा जाता है, अभी बताना भी है सीआरपीसी में तीन सौ सत्ताईस सीआरपीसी में ये दिया गया है, कई बार ये भी क्वेश्चन आ चुका है। थ्री टू सेवन में ये दिया गया है कि जो क्रिमिनल कोर्ट होगा वह क्या होगा, ओपन कोर्ट होगा। या तो विचारण के खत्म होने के पश्चात तुरंत, यानी कि जैसे ही ट्रायल हुआ तुरंत निर्णय सुना दिया जाए, या बाद में किसी समय जिसकी सूचना पक्षकारों या उनके प्लीडरों को दी जाएगी। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि या तो जैसे ही ट्रायल पूरा हो, यानी कि दोनों तरफ से साक्ष्य आ गए पूरे, बहस हो गई, आर्गुमेंट हो गया, बहस पूरी हो गई, तो आप कानून कहता है कि पहला नियम ये है कि आप तत्काल फैसला सुना दीजिए। अगर तत्काल नहीं सुनाते हैं, बाद में सुनाते हैं, तो जिस समय भी बाद में सुनाइए, समय का कोई उल्लेख नहीं है।
निर्णय को दूषित नहीं करेगी, आपका निर्णय आपका दे देगा। तो क्या मार्क कराएँगे? क्या इतनी बड़ी गलती हो गई कि निर्णय ही अवैध हो जाए? नहीं, यानी कि ये गलती, ये अनियमितता, ये मिस्टेक, ये त्रुटि निर्णय को अवैध नहीं बनाएगी। ये भी आपका क्वेश्चन आ चुका है कि पक्षकारों की अनुपस्थिति में दिया गया निर्णय, तो ऐसी दशा में अगर सूचना में कोई त्रुटि हो गई, सूचना पहुंच ही नहीं पाई, डेट लगी थी और बिना आए अभियुक्त या उसके वकील को फैसला सुना दिया गया, तो क्वेश्चन आ चुका है, ये फैसला वैध होगा कि अवैध? वैध। अब दो तीन और आप यहीं समझ लीजिए। तो अगर कोई न्यायाधीश निर्णय लिख दिया है लेकिन अभी सुनाया नहीं है, तो यह क्या माना जाएगा? निर्णय सुना दिया माना जाएगा कि निर्णय सुना दिया नहीं माना जाएगा, कि न्यायाधीश की एक ओपिनियन या विचार या राय माना जाएगा? उत्तराखंड ही पहली बार ये पूछा है। तो आप मार्क कराइए कि न्यायाधीश की क्या मानी जाएगी राय। अब आइए दूसरा, अगर एक एक न्यायाधीश था, वह निर्णय लिख दिया, अभी सुनाया नहीं, तब तक मर गया, तो क्या उसका पद उत्तरवर्ती यानी कि उसकी जगह पर जो दूसरा न्यायाधीश या मजिस्ट्रेट आता है, क्या उस निर्णय को सुनाने की उसे क्षमता है कि नहीं है? पद उत्तरवर्ती सुना सकता है कि नहीं? सुना सकता है। अगला क्वेश्चन यूपी एपीओ में जो बना कि न्यायाधीश ने निर्णय सुना दिया, हस्ताक्षर ही नहीं कर पाए, तो क्या ये निर्णय अनि, ये अनियमितता कार्यवाही को दूषित करेगी कि नहीं? नहीं करेगी, क्योंकि निर्णय का सार है साइन और मुद्रा नहीं। जो मुख्य पहलू है वह है निर्णय सुनाना। आपका साइन और अगर मुद्रा छूट भी गई तो उसका अनियमितता तो हुई, लेकिन ये गलती क्या है? एक्सक्यूज है, क्षम्य है। ये पिछली बार 2015 में क्वेश्चन आया था एपीओ में, यानी कि ऐसा क्वेश्चन आपका बन सकता है, मैं बता दूं।
थोड़ा एक एक क्वेश्चनों पर इधर सतर्क रहिए भाई, पुराने लोग, नए लोग तो अभी आपका जिनको न देना हो कोई दिक्कत नहीं है, फिर चलेगा, फिर एक बार डिटेल में पढ़ेंगे। लेकिन जिनको इस बार देना है एक एक वाक्य क्वेश्चन निकाला जा रहा है। अब अगला नियम बनता है दो सौ तीन सौ तिरपन में निर्णय कैसे सुनाया जाएगा। तो निर्णय कैसे सुनाया जाएगा, तो अगर तीन ऑप्शन दे, उपर्युक्त सभी दिया है एमपी में, उपर्युक्त सभी मार्क कराइए। देखिए संपूर्ण निर्णय देकर सुनाया जा सकता है, ये भी सही है। इसके बाद आपका संपूर्ण निर्णय पढ़कर सुनाया जाएगा, पूरा निर्णय पढ़ दिया जाए, ये भी सही है। लेकिन पूरा निर्णय अगर पढ़ा जाने लगे तो बहुत समय लगेगा, क्योंकि सौ सौ दो दो सौ पेज का निर्णय <laughs> पच्चीस तीस पेज का, तो तीसरा तरीका ज़्यादा अपनाया जाता है कि निर्णय का प्रवर्तनीयशील भाग पढ़ दिया जाए और आपका और निर्णय की कापी पक्षकारों को निःशुल्क क्या की जाए, दे दी। यानी कि आप पर ये ये, ये इन इन धाराओं का इल्ज़ाम था, इन इन धाराओं के तहत आपका दोष सिद्ध हो गया है, अतः यह न्यायालय इन इन धाराओं के तहत आपको कन्विक्ट करता है। बस आपका चार लाइन में सुना दिया गया भाई। यानी कि प्रवर्तनी प्रवर्तनशील भाग का मतलब ये हुआ कि मुख्य क्या आया, जो इल्ज़ाम लगा था धाराओं का, चोरी इत्यादि का, क्या वे प्रूफ कोर्ट में हो गए कि नहीं, और इसके लिए आपको हम दोष सिद्ध करते हैं या एक्विटल यानी कि दोष मुक्त करते हैं। ये चार पांच लाइन में निर्णय दो मिनट में सुना दिया गया। उसके बाद पूरा निर्णय की कॉपी क्या दी गई, दे दी गई। ये सबसे अच्छा तरीका, अच्छा क्या आपका शॉर्ट कट तरीका है और यही ज़्यादातर अपनाया जाता है। तो निर्णय कैसे सुनाया जाएगा, तो आपका दे देगा आपका संपूर्ण निर्णय देकर, दूसरा पढ़कर, तीसरा प्रवर्तनीय भाग पढ़कर और अभियुक्त को समझाकर, उपर्युक्त सभी, तो क्या मार्क कराएंगे, ये भी मॉडल आ गया है, उपर्युक्त सभी। अगला देखिए क्लास टू, जहां उपधारा वन के खंड क के अधीन निर्णय दिया जाता है और आपका जज साहब या मजिस्ट्रेट साहब स्वयं निर्णय नहीं लिखे हैं, किससे लिखवाए हैं, आपका क्लर्क से, तो अभी बताया गया कि क्लर्क या से लिखवाए हैं तो निर्णय के प्रत्येक पन्ने पृष्ठ पर साइन करेंगे कि अंतिम पृष्ठ पर, प्रत्येक पृष्ठ पर। खंड तीन आइए, आपका यही है कि अगर निर्णय सुनाया गया है तो आपका प्रवर्तनीय सील भाग तो उस पर निर्णय पर तारीख डाल दी जाएगी, खुले न्यायालय में हस्ताक्षर कर देंगे और स्वयं से लिखे हैं तो लास्ट पेज पर और दूसरे से लिखवाए हैं तो किस पेज पर साइन, सभी पर। बस एक लाइन बना लीजिए हमेशा, स्वयं लिखे हैं तो लास्ट और दूसरे से लिखवाए हैं तो हर एक पेज पर उनका साइन। आपका कह सकते हैं कि इसके बाद आपका पांचवा, यदि अभियुक्त अभिरक्षा में है तो निर्णय सुनने के लिए उसे लाया जाएगा। और छठवां, यदि अभियुक्त अभिरक्षा में नहीं है तो उससे न्यायालय द्वारा निर्णय, न्यायालय द्वारा सुनाए जाने वाले निर्णय को सुनने के लिए हाजिर होने की अपेक्षा की जाएगी, समन या वारंट बुलाया जाएगा। अब खंड सिक्स से ही आपका क्वेश्चन बनता है, फिर हम बता दें, यानी कि पहला खंड के बाद बीच वाला तो सामान्य बातें हैं, खंड सिक्स से क्वेश्चन बनता है, वहीं अलग से मॉडल बनाना है। मॉडल जो बनता है क्लास सिक्स से तीन सौ तिरपन का, कि कब निर्णय सुनाते समय अभियुक्त की उपस्थिति न्यायालय में आवश्यक नहीं है। भले अलग से बना लीजिए, बनाइए क्वेश्चन, हाँ लिख लीजिए आपका भाई, जो न लिखे हो पुराने, मैंने जो लोग न लिखे हो एक बार लिख लें। लिखिए, कब निर्णय सुनाते समय, ये क्वेश्चन कई बार टेक्निकल आया है, ज़्यादा लोग गलत करके ही आते हैं। कब निर्णय सुनाते समय अभियुक्त की उपस्थिति आवश्यक नहीं है, माने वह न्यायालय में हाजिर न रहे तब भी क्या सुनाया जा सकता है फैसला, ये जरूर याद करके जाइएगा। देखिए आपका क्या है, किंतु उस दशा में नहीं जिसमें विचारण के दौरान उसकी व्यक्तिगत हाजिरी से अभिमुक्ति दे दी गई हो और दंडादेश केवल जुर्माने का है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि पहली कंडीशन ये मिली कि न्यायालय ने ट्रायल के दौरान अभियुक्त को स्वयं हाजिर होने से छूट दी थी और जो अभियुक्त के खिलाफ निर्णय आया है, आने वाला है, वह केवल और केवल फाइन का है, कारावास का नहीं है। तो अभियुक्त को निर्णय सुनाने के लिए बुलाया जाएगा कि नहीं, बुलाना आवश्यक नहीं। तो लिखना चाहें तो या बेयर एक्ट पर ही चिन्ह लगा लीजिए, या लिखना चाहें तो लिख सकते हैं।
कि जब विचारण के दौरान व्यक्तिगत हाजिरी से छूट दी गई हो और निर्णय केवल किसका हो, जुर्माने का। बेयर एक्ट पर ही चिन्ह लगा सकते हैं या लिख सकते हैं। और दूसरा क्या है, जब आवश्यक नहीं है, जब उसको क्या दिया गया हो, आपका कौन सा दंड दिया जाना हो, दोष मुक्ति या एक्विटल का। और तीसरा आपका परंतु है कि अगर कई अभियुक्त हैं और कुछ हाजिर हैं कुछ हाजिर नहीं हैं, तो न्यायालय निर्णय सुनाने में अनुचित विलंब से बचने के लिए कुछ ही अभियुक्तों की उपस्थिति में सबके खिलाफ क्या सुना सकता है, निर्णय। भाई ये अच्छे से तैयार करके जाइएगा, यहाँ से क्वेश्चन गलत होता है। इस प्रकार आपका तीन सौ चौवन अब आ जाइए, तीन सौ चौवन भी काफ़ी क्वेश्चन बनता है और पिछली बार जे में भी बना कि निर्णय की भाषा और अंतर्वस्तु कहाँ दी गई है, तो तीन सौ चौवन धारा में निर्णय किस लैंग्वेज में सुनाया जाएगा, न्यायालय की भाषा में। न्यायालय की भाषा अधीनस्थ न्यायालयों की भाषा दो सौ बहत्तर बताया गया था कल परसों, आपका 272 में दी गई है। और अधीनस्थ न्यायालय की भाषा का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है, स्टेट गवर्नमेंट की धारा में प्रावधान है, जोड़ लीजिए धारा 272। भाई दो सौ बहत्तर भी पूछी जाती है हमेशा, कल ही हम बताए थे। अंतर्वस्तु का मतलब ये हुआ कि निर्णय के अंदर क्या लिखा जाएगा, खाली तो पेज रहेगा नहीं, आपका कुछ न कुछ लिखा ही जाएगा, तो अंदर क्या लिखा जाएगा। अब यहाँ जो आपका क्वेश्चन बनता है, दो तीन क्वेश्चन याद करना है। पहला आपका रीजन, फिर स्पेशल रीजन, और कब रीजन लिखना आवश्यक नहीं है। फिर आपका अगर संदेह उत्पन्न हो गया तो क्या होगा कि कौन सा अपराध किया है और मृत्युदंड दिया जाता है, तो निर्णय में ये लिखा जाएगा आपका कि तब तक गर्दन में फांसी लगाकर लटकाया जाए जब तक कि इसके क्या न हो जाए मृत्यु। तो तीन चार क्वेश्चन इस सेक्शन से, और कम से कम भाई दो केस याद रखिएगा आपका, दो क्या तीन केस याद कर सकते हैं। एक आपका जगमोहन का भी केस आता है जिसमें भारत में मृत्युदंड देने को वैध माना गया। तो आप तीन केस याद कर सकते हैं, जगमोहन का आपका कह सकते हैं कि दूसरा बच्चन सिंह का, और तीसरा दीन दयाल, दीना उर्फ दीन दयाल का। अब देखिए बेयर एक्ट की भाषा भाई आपका एक एक करके देखिए, निर्णय की भाषा और अंतर्वस्तु, सेक्शन भी याद करना है, पिछली बार जे में सेक्शन ही पूछा गया था। देखिए इस संहिता द्वारा अभिव्यक्त रूप से अन्यथा उपबंधित के सिवाय धारा तीन सौ तिरपन में जो निर्णय दिया जाएगा, पहला है कि न्यायालय की भाषा में लिखा जाएगा, यानी कि न्यायालय की भाषा फिर कवर करिए, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट है तो संविधान से गवर्न होगा, किस अनुच्छेद से, तीन सौ अड़तालीस, और लोअर कोर्ट है तो दो सौ बहत्तर। भाषा का निर्धारण कौन करेगी राज्य में, राज्य सरकार, किस सेक्शन के तहत, टू सेवन टू। हाँ, और अब निर्णय के अंतर वस्तु, निर्णय के अंदर क्या क्या रहेगा ये क्लाज बी बताता है। देखिए अवधारण के लिए प्रश्न न समझ में आए तो आसान भाषा में लिख लीजिए। अवधारण के लिए प्रश्न का मतलब फैक्ट इन इशू या विवादक तथ्य, यानी कि जिन मुद्दों पर डिस्प्यूट था, विवाद था, भाई ना है तो उसको आसान भाषा में लिख लीजिएगा। अवधारण के लिए प्रश्न का मतलब डिस्प्यूटेड मैटर या विवादक तथ्य, यानी कि अब देखिए आपका एक विवादक तथ्य देखा जाए, ए कहता है कि हजूर बी ने चोरी का अपराध किया और बी कहता है कि मैंने अपराध नहीं किया, तो एक पक्षकार डिमांड करता है और दूसरा क्या करता है, डिनाई, तो यही सामान्यतः क्या कहलाता है, फैक्ट इन इशू या विवादक तथ्य। विवादक तथ्य की परिभाषा एविडेंस की धारा तीन में दी गई है। तो पहले तो किस मुद्दे पर विवाद था ये लिख दिया जाएगा निर्णय में। उस प्रश्न या उन प्रश्नों पर विनिश्चय, यानी कि जो विवादक तथ्य थे न्यायालय ने उस पर क्या निष्कर्ष निकाला, क्या विनिश्चय किया, डिसीजन क्या किया है, यानी कि उन प्रश्नों पर क्या निष्कर्ष निकाला। इसके बाद आपका और उन विनिश्चयों का कारण, यानी कि जो निष्कर्ष न्यायालय ने निकाला है तो नेचुरल जस्टिस का पालन करते हुए रीजन डिसीजन, यानी कि आप निर्णय का क्या लिखिए, कारण।
तो निर्णय में कितनी बातें होनी आवश्यक है अंतर्वस्तु? तीन, दो नहीं भाई तीन। कौन कौन बातें? अवधार्य प्रश्न, उन अवधार्य प्रश्नों पर विनिश्चय, डिसीजन, और उन विनिश्चयों का क्या कारण। उपर्युक्त सभी, तो क्या मार्क कराएँगे? अब यही क्वेश्चन बना लीजिए। कब निर्णय का कारण लिखना आवश्यक नहीं है, ये क्वेश्चन बार बार आपका बन रहा है और भाई गलत ना हो, इसको लिख लीजिए। तो यही आपका ये जो आपका क्लाज हम बता रहे हैं, ये क्लाज फोर में दिया गया है कि आपका हमेशा पूछा जाता है कि कब निर्णय का कारण देना आवश्यक नहीं है, बहुत बार पूछा है, अलग से लिख लीजिए क्लाज फोर। भाई आपका तीन सौ चौवन का तुरंत हम कौन बता रहे हैं निर्णय कारण पर? चार। देखिए आपका चार में कह सकते हैं कि दो पॉइंट केवल लिखिए। पहला पॉइंट, यदि दंडादेश न्यायालय के उठने तक के लिए दिया गया हो तब रीजन लिखना आवश्यक नहीं है। तो फर्स्ट में बना लीजिएगा, यदि दंडादेश केवल न्यायालय के उठने तक के लिए हो, यानी कि जब तक न्यायिक कार्यवाही चल रही है आपको हम दंडित करते हैं तो रीजन लिखने की आवश्यकता है कि नहीं? नहीं है। और दूसरा समरी ट्रायल, सेकंड कौन है? संक्षिप्त विचारण। तो फिर एक बार याद करिए, संक्षिप्त विचारण किस अध्याय में? इक्कीस में। किस धारा से किस धारा तक? दो सौ साठ से लेकर दो सौ पैंसठ। संक्षिप्त विचारण में कितने से अधिक दंड नहीं दिया जा सकता? तीन माह से अधिक नहीं दिया जा सकता। अगला देखिए आपका चौथा खंड भी निपट गया। अब आइए भाई पहला खंड ही चला जाए, नहीं तो पहला में ही बचा है। वह अपराध जिसके लिए और आईपीसी या कोई अन्य विधि की धारा जिसके लिए दोष सिद्ध किया गया है या दोष मुक्त किया गया है, तो आपका दोष सिद्ध किया गया है तो सामान्यतः भेजा जाएगा जेल, और दोष मुक्त किया गया है, एक्विटल कर दिया गया तो स्वतंत्र करने का क्या दिया जाएगा? आदेश। भाई बरी हो गया तो अब जेलर को आदेशित किया जाएगा कि इन्हें क्या किया जाए, छोड़ दिया जाए।
अब खंड दो आइए। जब दोष सिद्धि भारतीय दंड संहिता के अधीन है और यह संदेह है कि अपराध उक्त संहिता की दो की दो धाराओं में से किस एक धारा के अधीन या एक ही धारा के किस उपधारा में आता है, तो ऐसी दशा में न्यायालय आपका इस बात को स्पष्ट रूप से एक्सप्रेस करेगा, लिखेगा और अनुकल्पतः निर्णय देगा। अनुकल्पतः मतलब अल्टरनेटिव। तो क्वेश्चन आपका ये बनता है कि क्या निर्णय अनुकल्पतः या अल्टरनेटिव दिया जा सकता है कि नहीं? दिया जा सकता है। एक उदाहरण देखिए, अभियुक्त ने चल संपत्ति के प्रति अपराध किया, ये बात प्रूफ हो गई, लेकिन जो बेईमानी का अभियुक्त का इरादा था वह संपत्ति हटाते समय था कि बाद में हुआ, ये क्लियर नहीं हो पा रहा है। ये प्रूफ हो गया कि इसका इरादा डिसऑनेस्टली था और संपत्ति को हटाते समय था कि बाद में इरादा बेईमानी का हुआ, इसमें संदेह उत्पन्न हो गया, लेकिन इरादा बेईमानी का था, इसमें कोई संदेह नहीं था। तो अगर तत्काल बेईमानी का इरादा होगा तो चोरी, और बाद में बेईमानी का इरादा होगा तो आपराधिक दुर्विनियोग। अब समस्या आई कि न्यायालय स्पष्ट लिखेगा निर्णय में कि इनको अल्टरनेटिव सजा दी जा रही है, या तो चोरी या किसके लिए आपका आपराधिक दुर्विनियोग। अब आपका आईपीसी की धारा आपका यहाँ से 72 जोड़ लीजिएगा, यहाँ इस खंड पर जोड़िए। आपका जो दूसरा खंड है तीन सौ चौवन का, एक आईपीसी की धारा 72 जोड़कर पढ़िएगा। निश्चित तौर पे 72 कहती है कि अगर आपका संदेह है कि कौन सा अपराध किया तो उस सजा से दंडनीय होगा जिस अपराध में दंड, जिस माने जिस अपराध के लिए दंड ज़्यादा हो कि कम हो, कम हो। भाई वो भी नियम याद रखना है। कौन सी धारा आईपीसी की? 72। अगला देखिए आपका खंड तीन देखिए, आपका कह सकते हैं कि अगर मृत्युदंड दिया जाता है तो स्पेशल रीजन लिखा जाएगा और अन्य दंड दिया जाता है तो केवल रीजन लिखा जाएगा।
यानी कि किस दंड में आपका विशेष कारण लिखना आवश्यक है? मृत्युदंड। और अन्य कारावास का दंड अगर दिया जाता है तो विशेष कारण नहीं, बल्कि केवल क्या लिखना है? कारण। लेकिन फिर एक बार आइए कि कब कारण लिखना आवश्यक नहीं है, तो दो दशाएँ याद रखिए, अभी मैं लिखवाया। पहला है कि जब दोष जब न्यायालय के उठने तक के लिए सजा दी गई हो, और दूसरा समरी ट्रायल। तो समरी ट्रायल में कितने तक सजा दी जा सकते हैं? तीन माह। तो तीन, उसमें तीन माह या तीन माह से कम लिखा वो संक्षिप्त विचारण, लेकिन शॉर्टकट में हमने बता दिया समरी ट्रायल, तो वहाँ से उतना आप पकड़ लेंगे कि तीन माह से अधिक दिया ही नहीं जा सकता। आइए आपका खंड पाँच पूछा जाता है ज़्यादा, और आपका खंड पाँच ज़्यादा पूछा जाता है कि क्लास वाइज पढ़िएगा, इसको क्लास वाइज पूछा गया है। तीन सौ चौवन का क्लास फाइव पढ़कर जाइएगा। जब किसी व्यक्ति को मृत्यु का दंडादेश दिया जाता है तो वह दंडादेश यह निर्देश देगा कि उसे गर्दन में फांसी लगाकर तब तक लटकाया जाए जब तक उसकी मृत्यु न हो जाए। तो मृत्युदंड देने का ढंग या मेथड या तरीका या ये कहाँ लिखा गया है? तीन सौ चौवन के किस क्लास में? पाँच में। केस इस पर याद करना पड़ेगा भाई। एक और कोरिलेट करके पढ़िएगा। सीआरपीसी की यहीं लिख लीजिए बेरेक पर ही। से सीआरपीसी की द्वितीय अनुसूची का प्रारूप संख्या 42 डेथ वारंट का प्रारूप है, मॉडल है। सीआरपीसी का सेकंड शेड्यूल का फॉर्म नंबर 42। जब ब्लैक वारंट, डेथ वारंट या मृत्युदंड को लागू करने का वारंट या मृत्युदंड के निष्पादन का वारंट जारी होता है तो जेलर को आदेशित किया जाता है और जो वारंट जारी होगा उसमें भी ये लिखा जाएगा कि इसे गर्दन में फांसी लगाकर तब तक लटकाया जाए जब तक कि इसकी मृत्यु न हो जाए। देखिए दोनों दे तो दोनों मारिए, लेकिन एक बार आपका भरमा दिया उत्तराखंड, दोनों दे दिया, चुनना एक था, तो अगर शेड्यूल और सेक्शन दिया हो तो कौन मारेंगे? सेक्शन। ये नियम बना लीजिए। कहीं भी अगर जैसे कि आपका सीपीसी में भी धारा और आदेश में टकराव हो, प्रिवेल कराना हो तो धारा, संविधान में भी अनुच्छेद और अनुसूची में एक चुनना हो तो अनुच्छेद, सीआरपीसी में भी धारा और अनुसूची में एक चुनना हो तो धारा, तो दोनों जगह लिखा है तो एक चुनना है तो तीन सौ चौवन का कौन सा हम क्लास चुनेंगे, पाँच। इसके बाद दो केस, तीन केस इस पर याद रखिएगा भाई, केस भी आपका कई बार पूछा गया है, सतर्क रहना है अच्छे से इसको। जगमोहन बनाम उत्तर प्रदेश राज्य में ये बताया गया कि भारत में मृत्युदंड देना अनुच्छेद 21 का उल्लंघन नहीं माना जाएगा। इसके बाद आपका दूसरा केस आता है बच्चन या बेचन सिंह बनाम पंजाब राज्य का, ये भी खूब पूछा जाता है। मृत्युदंड विरल से विरलतम मामलों में, विरल से विरलतम मामलों में, अपूर्व से भी अपूर्वतम मामले में, क्रूर से क्रूरतम मामले में, यानी कि जहां क्रूरता की हदें क्या कर दी गई हो, पार, एक लाइन में। इसके बाद आपका मृत्युदंड के तरीके पर भी चुनौती दी गई भारत में कि ये जो तरीका है ये सही नहीं है, गर्दन में फांसी लगाकर लटकाना, इस तरीके को उच्चतम न्यायालय ने वैध माना। तो ये ढंग आपका दीना उर्फ दीनदयाल बनाम भारत संघ। तीन केस इधर से याद रखिएगा। तीन सौ पचपन छोड़ दीजिएगा, अब तीन सौ छप्पन पूछा जाता है। तीन सौ पचपन छोड़ दीजिएगा। तीन सौ छप्पन पूर्वतन सिद्ध दोष अपराधी को अपने पते की सूचना देने का आदेश। तो क्वेश्चन ये बनता है कि जब वह जेल से निकले यानी कि दंडादेश भुगत ले तो अधिकतम कितने दिनों तक के लिए कहा जा सकता है कि तुम कहाँ रह रहे हो, अपने पते की सूचना दो, आपका पाँच साल। लेकिन एक बार आपका क्वेश्चन अंदर से बन चुका है, वह क्वेश्चन ये बना है कि किन अपराधों में पते की सूचना देने का आदेश पूर्व सिद्ध दोष अपराधी को दिया जा सकता है। देखिए अगर सामान्य क्वेश्चन आए तो भाई हम बता दें सभी कर ले जाएंगे, कितना साल अधिकतम, पाँच साल। लेकिन थोड़ा बहुत बेयर एक्ट पर अंडरलाइन करिए। अब ये पूछा गया एक बार कि किन किन अपराधों में, तो उसके लिए बेयर एक्ट पढ़ना ही पड़ेगा, पहला खंड कम से कम। देखिए जब कोई व्यक्ति जिसे भारत के किसी न्यायालय ने आईपीसी की धारा 215, चार सौ नवासी ए, चार सौ नवासी बी, सी, डी या 506 के तहत आपका दंडित किया है और सात वर्ष तक या उससे जुर्माना, माने 506 वाले में जो दंड है आपराधिक अभित्रास में के अधीन दंडनीय अपराध के लिए या उसी संहिता के अधीन माने आईपीसी के अध्याय बारह या सत्रह के अधीन, सत्रह या बारह या सोलह या सत्रह के अधीन तीन वर्ष या उससे अधिक की अवधि के लिए कारावास से दंडनीय किसी अपराध के लिए दोष सिद्ध किया गया है। किसी अपराध के लिए जो उन धाराओं में से किसी के अधीन दंडनीय है, आपका कह सकते हैं कि पुनः दोष सिद्ध किया जाता है दोबारा और तीन वर्ष या उससे अधिक का दंड दिया जाता है, तो दोबारा जब दंड पाएगा तो न्यायालय ये कह सकता है कि जब दोबारा दंड पा रहे हो, दूसरी सजा भुगत लोगे, जेल से निकलो तो अपने पते की सूचना कितने साल तक देते रहना, पाँच साल तक। यानी कि दूसरी बार सजा के बाद देते रहना, भुगत कर निकलना, पहली बार में नहीं। अब क्वेश्चन ये बना है कि किन किन अपराधों में आपका ये तीन सौ छप्पन लागू होगी, तो 215 के तहत अपराध, फिर अध्याय 12 के तहत अपराध आईपीसी, अध्याय 16 के तहत, अध्याय सत्रह सत्रह के तहत और उपर्युक्त सभी। तो किस अध्याय के तहत ये लागू होगी दंडित में? उपर्युक्त सभी। भाई सतर्क रहेगा, कम से कम अध्याय और कुछ धाराएँ माने कम चांस है, फिर भी आपको पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद तीन सौ सत्तावन प्रतिकर देने का आदेश, बस आपका दो लाइन समझना है और इसको कोरिलेट करके पढ़ना है। जब भी कोरिलेट करिएगा 421 से कोरिलेट करिएगा 421 से। देखिए यहाँ से भी लगातार क्वेश्चन बनता है। पीड़ित को प्रतिकर आपका किस सेक्शन के तहत न्यायालय दिलवाता है? आहत को, पीड़ित को या विक्टिम को? तो आपका जवाब रहेगा तीन सौ सत्तावन। देखिए आपका न्यायालय किसी अभियुक्त को सजा देते समय जो जुर्माना अभियुक्त पर लगाता है, तो पहला नियम याद रखिए कि जो फाइन लगा है वह राजकोष में जमा होता है, पीड़ित को दिलवाया नहीं जाता, पहला नियम। लेकिन न्यायालय को विवेकाधिकार है कि न्यायालय चाहे तो जुर्माने की पूरी रकम या जुर्माने का कुछ भाग जो पीड़ित हैं, आहत हैं, विक्टिम है, यानी कि टू डब्ल्यू ए की परिभाषा में आने वाला है। तो पीड़ित की परिभाषा भी इसी समय याद रखिए कहाँ दी गई है, टू डब्ल्यू ए में आता है। ये जुर्माने की पूरी रकम या उसका कुछ भाग किसको दिए जाने का निर्देश दे सकता है, पीड़ित को। किस रूप में, कंपनसेशन। यही बस याद रखना है। इसके बाद जो आपका पूछा जाता है वह ये पूछा जाता है कि अगर ऐसा अपराधी ऐसा जुर्माना नहीं दिया तो क्या होगा, प्रतिकर नहीं दिया तो, तो 421 आपको देखना है कि अगर वह जुर्माना अदा नहीं किया तो जुर्माना देने में व्यतिक्रम होने पर उसे जेल भेजा जाएगा, कारागार। तो अब समस्या आई कि जुर्माना दिया नहीं, जेल भेजा गया और जेल व्यतीत कर लिया, पुनः छूट कर आया, तो क्या पुनः जुर्माना वसूला जाएगा कि नहीं? सामान्यतः नहीं। लेकिन दो अपवाद हैं। अगर मामला तीन सौ सत्तावन में आ जाए, थ्री फाइव सेवन, यानी कि जुर्माने की रकम में से किसको कंपनसेशन दिए जाने का आदेश है, पीड़ित को, और न्यायालय विशेष कारण लिख दे। दूसरा क्या है, स्पेशल रीजन। भाई धनी हो गया तो वसूल आ जाए। तो सामान्यतः जुर्माना कितने दिनों में वसूल लेना चाहिए, चाहे केवल जुर्माने का दंड हो या कारावास, छः साल। और छः साल से अधिक का दंड है तो जब तक कि दंड है। भाई आपका धारा आईपीसी की सत्तर देख लीजिएगा, जुर्माने की वसूली का समय सत्तर पूछा जा सेवन जीरो। इसके बाद आइए तीन सौ सत्तावन ए आ जाइए। तीन सौ सत्तावन ए आपका पीड़ित प्रतिकर स्कीम, विक्टिम कंपनसेशन स्कीम, आहत प्रतिकर योजना, पीड़ित प्रतिकर योजना या पीड़ित प्रतिकर स्कीम। इंग्लिश वर्जन जरूर याद रखिएगा, विक्टिम कंपनसेशन स्कीम। यहाँ से भी आपका क्वेश्चन बनता है कि न्यायालय सिफारिश कर सकता है कि पीड़ित को आपका क्या दिया जाए, भाई प्रतिकर दिया जाए। ऐसी दशा में कह सकते हैं कि अब जो क्वेश्चन बनता है कि पीड़ित की को कितना प्रतिकर दिया जाए, उसकी मात्रा का विनिश्चय कौन करता है? तो सतर्क रहना है क्लास टू में, वहीं अंडरलाइन करिए, जिला विधिक सेवा प्राधिकरण या राज्य विधिक सेवा प्राधिकरण। यानी कि यही क्वेश्चन आपका बनता है कि जो पीड़ितों को कंपनसेशन दिया जाता है पीड़ित प्रतिकर योजना के तहत, उसकी रकम कौन निर्धारित करता है? तो आपका विधिक सेवा प्राधिकरण कहाँ का, या तो जिले का या कहाँ का, राज्य का। अब ये है कि आप इस प्राधिकरण के समक्ष एप्लीकेशन दे सकते हैं, तो एप्लीकेशन पर आपका समय पूछा जाता है कि आप एप्लीकेशन दे सकते हैं कि पीड़ित को आपका प्रतिकर दिया जाए, तो ऐसे एप्लीकेशन पर कितने माह के अंदर आपका कह सकते हैं कि डिसाइड कर लेना है प्राधिकरण या अथॉरिटी को कि पीड़ित प्रतिकर पाने का हकदार है कि नहीं। ये क्लास में जाएगा पाँच, यानी कि दो क्लास कम से कम याद रखिए, क्लास टू और क्लास फाइव। तो कौन मात्रा निर्धारित करता है? विधिक सेवा प्राधिकरण। कहाँ स्तर का? जिला की, राज्य की, दोनों दोनों। और आप एप्लीकेशन दे सकते हैं, न्यायालय ने नहीं निर्देश दिया है तो कितने माह में आपके एप्लीकेशन पर वो विचार कर लें? दो माह। मुख्य रूप से यही दो आपका क्वेश्चन बनता है। इसके बाद तीन सौ सत्तावन बी आईपीसी की धारा, यानी कि जो आपका कुछ दुराचार के मामले हैं, एसिड अटैक के मामले हैं, उसमें कहा गया है कि जो आपका प्रतिकर होगा वह जुर्माने के अतिरिक्त होगा। यानी कि अब न्यायालय को कंपनसेशन जुर्माने के अलावा दिलवाने का हक दे दिया गया है। अभी भी सभी अपराधों में नहीं, कुछ ही अपराधों में, कुछ दुराचार के मामले और एसिड अटैक। इसके बाद तीन सौ सत्तावन सी पीड़ितों का उपचार, यहाँ भी याद रखिए, अगर एसिड अटैक का मामला है, दुराचार का मामला है, तो ऐसी दशा में आपका चाहे वह सरकारी अस्पताल हो, अर्ध सरकारी हो, प्राइवेट हो, अगर ऐसा पीड़ित जाता है या जाती है तो अस्पताल का ये कर्तव्य है कि तत्काल उपचार करे, निःशुल्क करे, बिना शुल्क लिए करे, और आपका और ऐसी घटना की सूचना पुलिस को दे तत्काल।
लेकिन इलाज से इनकार नहीं कर सकते। अगर करते हैं इलाज से इनकार तो ये दंड के भागी होंगे। जोड़ लीजिएगा आईपीसी की धारा एक सौ छाछठ बी, जोड़ लीजिए तीन सौ संतावन सी का वायलेशन आपका दंडनीय है, एक वर्ष अधिकतम दंड। हाँ, इसके बाद आपका तीन सौ अंठावन क्वेश्चन बनता है, निराधार गिरफ्तार करवाए गए व्यक्तियों को प्रतिकर मजिस्ट्रेट दिलवा सकता है। रकम बस याद रखिएगा, हेडिंग और रकम दो ही याद रखना है। निराधार गिरफ्तार करवाए गए व्यक्तियों को प्रतिकर किस सेक्शन के तहत मजिस्ट्रेट दिलवाता है? तीन सौ अंठावन। अधिकतम कितना दिलवा सकता है? एक हज़ार रुपये से अनधिक। ये रकम आपका पहले कितना था? सौ रुपया, और 2005 में एक हज़ार किया गया। कभी काल पूछ ले रहा ये एक हज़ार की जगह आप लिख लीजिए पहले कितना था सौ, और 2005 में जो 2006 से लागू हुआ, तेईस छः दो हज़ार छः से, तो दो हज़ार। इसके बाद आपका थ्री फाइव नाइन पूछा जाता है, असंज्ञेय मामलों में खर्चा दिलवाने का आदेश। तो असंज्ञेय मामला तीन सौ अंठावन में एक और क्वेश्चन बनता है कि अगर ऐसा व्यक्ति प्रतिकर नहीं देता तो ऐसी दशा में वह एक्स्ट्रा कारावास भुगतेगा, अधिकतम कितना? तीस दिन, और वह कारावास सादा होगा। अगला ये थ्री फाइव नाइन असंज्ञेय मामलों में खर्चा देने का आदेश, ये आपका सेक्शन पूछा जाता है। और अगर खर्चा नहीं देता जो आदेश में है तो बस यहाँ भी कितना अधिकतम कारावास में भेजा जा सकता है? सादा सादा कारावास तीस दिन। इसके बाद तीन सौ साठ सदाचार की परिवीक्षा पर या भर्त्सना के पश्चात छोड़ देने का आदेश पूछा जाता है। यहाँ से आपका भाई अंदर से पढ़िएगा, मैं फिर बता दूं, तीन सौ साठ को किन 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 मामलों में सदाचार की परिवीक्षा या भर्त्सना छोड़ सकता है, कितने दिन के लिए छोड़ है ये तो आसान है। किन किन अपराधों में ये लाभ दिया जाएगा, एक बार आप 360 का कम से कम क्लास वन जरूर पढ़िएगा घर पे, थोड़ा समय कम है।
जिस जिसमें समय ज़्यादा लगेगा, दो चार धाराएँ आप भी क्या करिए भाई, घर पर भी पढ़िए ताकि आपका माने कोर्स पूरा भी हो। ये घर पर एक बार तैयार रखना है, न समझ में आएगा तो बताइएगा, कल हम बता देंगे। लेकिन घर पर एक बार अच्छे से चार्ट बना लीजिएगा और ज़रूर। इसके बाद आपका तीन सौ इकसठ नहीं पढ़ना है, तीन सौ बासठ से क्वेश्चन खूब पूछा जा रहा है कि न्यायालय का अपने निर्णय में परिवर्तन न करना। तो मैं बता ही चुका हूँ कि जब एक बार आपराधिक न्यायालय निर्णय सुना देता है, सुना देता है, भले साइन न किया हो, आदेश दे देता है, तो वह न्यायालय अपने निर्णय में न तो कोई परिवर्तन करेगा और न ही कोई परिवर्धन करेगा, न ही पुनर्विलोकन करेगा, यानी कि पुनर्विचार कर सकता है कि नहीं, नहीं कर सकता। तो यानी कि कौन सी धारा पुनर्विलोकन पर रोक लगाती है? तीन सौ बासठ। सीआरपीसी में क्या उपचार उपलब्ध नहीं है? यही मॉडल पूछा है, क्या नहीं हो सकता पुनर्विलोकन, कौन सी धारा रोक लगाती है? तीन सौ बासठ। कौन सी गलती सुधारी जा सकती है? लिपिकी और गणित। लेकिन इसका अपवाद है भाई, अभी हमने बताया तीन सौ अड़तालीस बताया, माफी मांगने पर दंड क्या किया जाए, माफ, निर्णय में चेंज। और एक सौ सत्ताईस सीआरपीसी जहाँ की भत्ते में क्या किया जाता है, परिवर्तन। और भी हो सकता है, लेकिन दो ही उदाहरण मैं बता रहा हूँ। तीन सौ तिरसठ छोड़ दीजिए, ये नहीं पढ़ना है। तीन सौ चौंसठ भी नहीं। अब तीन सौ पैंसठ पूछा जाता है, सत्र न्यायालय द्वारा निष्कर्ष और दंडादेश की प्रति जिला मजिस्ट्रेट को भेजना, ये भी क्वेश्चन आता है। तो अगर सत्र न्यायालय ने कोई मामला विचारण किया, मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट ने किया, कोई निर्णय दिया, तो अपने निर्णय निष्कर्ष इत्यादि की एक प्रति उस जिले के जिला मजिस्ट्रेट को भेजेंगे जिसकी स्थानीय अधिकारिता के अंदर विचारण हुआ। तो अगर प्रयागराज का न्यायालय था और सत्य मान लीजिए मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट, दो ही लोग भेजेंगे, सब नहीं, कौन कौन? को, कोर्ट ऑफ सेशन और दूसरा सीजीएम। और किसको भेजेंगे? क्या किसी भी डीएम को भेजेंगे? नहीं, जिस जिले, जिस आपका देखिए ये भी पूछा जाता है भाई, जिसकी स्थानीय अधिकारिता के भीतर विचारण किया गया है। यानी कि अगर प्रयागराज का मामला था, यहाँ का न्यायालय ने विचारण किया, उस स्थान पर प्रयागराज के डीएम का क्षेत्राधिकार है, तब प्रयागराज, ये नहीं कि बनारस को भेजवा दीजिएगा। तो थोड़ा रेस्ट ले लीजिए, तब फिर अभी सीआरपीसी चलेगी दूसरा पीरियड। आपका अगला चैप्टर आपका पाँच मिनट में समाप्त हो जाएगा, फिर आपका तीन सौ बहत्तर, चार सौ बहत्तर, वही मान के चले अभी सौ डेढ़ सौ, सौ डेढ़ सौ वही धाराएँ बची हैं। तो आज प्रयास किया जाए ज़्यादा से ज़्यादा खींचने का, ताकि आईपीसी भी आपका खींचा जाए। मंगलवार है ना, बुध हाँ शुक्रवार तक चलेगा। देखिए आपका इधर कर लीजिए, उधर है तो जगह। हाँ देखिए सीआरपीसी में अब आपका जो शुरू करना है हमें, अगला चैप्टर से भी एक क्वेश्चन आपका बनता है, मृत्युदंडादेशों की पुष्टि या कंफर्मेशन। यहाँ से आपका सेक्शन याद करना पड़ेगा। पहले तो आपका फिर मृत्युदंडादेश पर कुछ बातें देखी जाए जो सामान्य बातें हैं, और तब आपका अलग पढ़ा जाए। यहाँ से भाई एक क्वेश्चन आपका बनने का चांस रहता है अध्याय अट्ठाईस से, और तीन चार सेक्शन जरूर याद रखिएगा। और इसमें आपका तो डेथ सेंटेंस कौन न्यायालय दे सकता है, सबसे पहले ये जानना है। उच्चतम न्यायालय विधि द्वारा विहित कोई भी दंडादेश दे सकता है। अगर उच्चतम न्यायालय कोई मृत्युदंड देता है या कोई भी दंड देता है तो कहीं कोई कंफर्मेशन या पुष्टि या ओके की आवश्यकता नहीं है। हाई कोर्ट भी विधि द्वारा विहित कोई भी दंडादेश दे सकता है जो कानून में निर्धारित है, मनमाना नहीं। और हाई कोर्ट अगर मृत्युदंड देता है तो इसकी भी कहीं कंफर्मेशन की आवश्यकता नहीं है। दो न्यायालय और हैं जो सबऑर्डिनेट कोर्ट हैं, ये भी मृत्युदंड दे सकते हैं, एक सत्र न्यायालय और एक अपर सत्र न्यायालय। यानी कि सत्र न्यायाधीश और अपर सत्र न्यायाधीश को पावर बराबर है, ये दोनों फांसी की सज़ा दे सकते हैं, लेकिन अगर फांसी की सज़ा देते हैं तो इन फांसी पर तब तक नहीं लटकाया जाएगा अपराधी को जब तक कि उच्च न्यायालय इसका कंफर्मेशन या पुष्टि न कर दे। तो अब चाहे अभियुक्त अपील करे न करे अपने दंड के खिलाफ, लेकिन सत्र न्यायालय और अपर सत्र न्यायालय के लिए यह अनिवार्य है कि वह मृत्युदंडादेश की पुष्टि के लिए उच्च न्यायालय को फाइल भेजे। तो ऐसी दशा में आपका फाइल किस धारा में भेजी जाती है और क्या होगा, इसके लिए अध्याय 28 काम करेगा। अब अध्याय 28 शुरू किया जाए। देखिए आपका उत्तराखंड में तो पहला ही सेक्शन बना है तीन सौ छाछठ, सत्र न्यायालय द्वारा मृत्युदंडादेश का पुष्टि के लिए प्रस्तुत किया जाना। तो कहाँ भेजेगा, कोर्ट ऑफ सेशन या upper court of session, high court. देखिए पहला खंड, जब सत्र न्यायालय मृत्युदंडादेश देता है तब कार्यवाही उच्च न्यायालय को प्रस्तुत की जाएगी, फाइल भेज दी जाएगी और दंडादेश तब तक निष्पादित नहीं किया जाएगा, यानी कि तब तक फांसी पर ऐसे व्यक्ति को नहीं लटकाया जाएगा जब तक वह उच्च न्यायालय द्वारा पुष्ट या ओके या कंफर्म न कर दिया जाए। दूसरा, दंडादेश पारित करने वाला न्यायालय वारंट के अधीन दोष सिद्ध को जेल की अभिरक्षा के लिए सुपुर्द करेगा, यानी कि जेल में भेज दिया जाएगा। कब तक भेजा जाएगा? जब तक कि हाई कोर्ट आपका क्या न कर दे, कंफर्म न कर दे, यानी कि बाहर नहीं रहेगा। कहाँ भेजा <laughs> जाएगा आपका? जेल। यानी कि सत्र न्यायालय ने निर्णय दिया, मृत्युदंड दिया, तुरंत उस अपराधी को किस अभिरक्षा में भेजा? जेल की, यानी कि वही न्यायिक अभिरक्षा एक मान के चलिए। और तत्पश्चात आपका इधर फाइल किसको भेज दिया? हाई कोर्ट को। अब आइए, तो किस धारा में पुष्टि के लिए भेजा जाता है ये पूछा जाता है, तीन सौ छाछठ। अब तीन सौ सड़सठ से भी क्वेश्चन बना है उत्तराखंड में कि उच्च न्यायालय को लगता है कि सत्र न्यायालय ने कुछ साक्ष्य छोड़ा है तो उच्च न्यायालय स्वयं अतिरिक्त साक्ष्य ले सकता है या सत्र न्यायालय को ये निर्देशित कर सकता है कि इस मामले में आप और एविडेंस लीजिए और हमारे यहाँ क्या करिए, भेजिए। इसके बाद आपका खंडन या मंडन या जो भी हो तीन सौ अड़सठ में होता है, तो 368 में क्या कर सकता है हाई कोर्ट, ये देखिए।
पहला, मृत्युदंडादेश को ओके या कंफर्म या पुष्ट कर सकता है, यानी कि ये मान सकता है कि सत्य न्यायालय ने जो फैसला सुनाया है वो क्या है, सही है, तो ये पुष्टि कहा जाएगा। तो पुष्टि किस सेक्शन के तहत हाई कोर्ट करता है पूछा गया है, तीन सौ अड़सठ मार्क कराइए। भेजा किस में जाता है हाई कोर्ट, तीन सौ छाछठ। अतिरिक्त साक्ष्य किस में लेता है, सड़सठ, और पुष्टि किस में, तीन सौ अड़सठ। उच्च न्यायालय अभियुक्त को दोष मुक्त कर सकता है, बाइज्जत बरी कर सकता है। उच्च न्यायालय मृत्युदंड को अन्य दंडों में कन्वर्ट कर सकता है, जो या अन्य दंडों में, जैसे तीन सौ दो का मामला था तो मृत्युदंड को क्या कर दे, आजीवन कारावास में कन्वर्ट कर दे, ये हो सकता है। इसके बाद उच्च न्यायालय मृत्युदंड को रद्द कर दे, सेट साइड कर दे, अपास्त कर दे, उलट दे और निर्णय को उलट दे। और निर्णय को उलटने के बाद कोर्ट ऑफ सेशन से कह सकता है कि आप रीट्रायल करिए, पुनः विचारण करिए, यानी कि आपका विचारण गलत था और ये निर्णय मैं उलट दे रहा हूँ, आप पुनः इस मामले का विचारण करिए। इसी को रिमांड कहते हैं। रिमांड का मतलब ये हुआ प्रतिप्रेषित करना। प्रतिप्रेषित का मतलब यहाँ ये हुआ कि जहाँ से मामला आया था वहीं मामला पुनः क्या करना, वापस। तो यहाँ अभियुक्त को वापस नहीं किया जा रहा है, किसको किया जा रहा है, मामले को। फाइल लौटा दी गई, निर्णय उलट दिया गया और कहा गया कि आप रीट्रायल करिए, या तो उसी आरोप पर या कोई अन्य आरोप लगा। तो चाहे पुष्टि पूछे, चाहे खंडन पूछे, या भिन्न दंड पूछे, या मृत्युदंड को सेट साइड करके नया विचारण पूछे, ये सब कुछ किसमें किया जाएगा, आपका तीन सौ अड़सठ। तीन सौ उनहत्तर भी पूछा जाता है कि कम से कम कितने जजों द्वारा पुष्टि या खंडन या नया दंड जो भी हो दिया जाएगा, दो जज। यानी कि अगर किसी हाई कोर्ट में एक से अधिक न्यायाधीश मौजूद हैं तो कम से कम दो जजों द्वारा ही इस मामले की क्या की जाएगी, सुनवाई। ये भी पूछा जा चुका है। सेक्शन अगर पूछे तो थ्री सिक्स नाइन।
अगर दोनों जजों में मतभेद उत्पन्न हो गया तो रेफरी का सिद्धांत लागू होगा। 370 पूछ सकता है रेफरी का सिद्धांत, तो दोनों जज अपना अपना निष्कर्ष निकाल के एक तीसरे जज को देंगे देंगे दे दे, दे देंगे और वहीं तीसरा जज क्या कहलाएगा? रेफरी। और अब निर्णय बहुमत से आएगा, दो एक से। ये याद रखिए कैसे आएगा निर्णय। अब आपका बहुमत से आएगा। सबसे उत्तम उदाहरण पुष्टि का है, लिखना चाहें आर बनाम गोविंदा का है। आपका कैंपबेल और हरिदास में विवाद हो गया कि 302 के तहत दंडित किया जाए गोविंदा को कि 304 के तहत, तो इन्होंने अपना अपना निष्कर्ष निकाल किस जज को सौंप दिया, मेलविल को सौंप दिया। और मेलविल ने कहा कि ये आपका मर्डर नहीं है, 302 में नहीं आएगा, किसमें आएगा? 304 आईपीसी में। अगला देखिए, इसके बाद आपका 371 जो भी निर्णय दे हाई कोर्ट, कागज पत्तर किसको लौटा दे? आपका कोर्ट ऑफ सेशन या अपर सत्र, जहाँ से मामला है। इस प्रकार ये चैप्टर भी समाप्त हो गया। अपील अभी छोड़ दीजिए, अपील बाद में चलेगी। अगला अध्याय आ जाइए, आपका अध्याय तीस आ जाइए, तीस निकालिए भाई, अपील अपील कल चला जाएगा। अध्याय तीस आपका निर्देश और पुनरीक्षण तीन सौ पंचानवे से लेकर चार सौ बारह तक हैं, यानी कि आपका निर्देश और पुनरीक्षण के लिए प्रावधान कहाँ से कहाँ तक, नहीं चार सौ पाँच तक है भाई, चार सौ पाँच तक है, उसको सुधार कर लीजिएगा। तीन सौ पंचानवे से लेकर और चार सौ पाँच तक है। एक क्वेश्चन आपका यहाँ से बनना लगभग फिक्स ही रहता है प्री में। अब देखिए आपका सबसे पहले उच्च न्यायालय को निर्देश देखा जाए, तीन सौ पंचानवे और तीन सौ छियानवे निर्देश के बारे में है। तीन सौ संतानवे से लेकर चार सौ पाँच रिवीजन या निगरानी या पुनरीक्षण के बारे में है। तो पहले निर्देश का कंसेप्ट बनाइए, तब आपका <clears throat> इसको देखा जाए। और <clears throat> देखिए जहाँ तक भारत की बात है, भारत में किसी भी कानून को वॉइड या अवैध या असंवैधानिक या अल्ट्रा वायरस या नल एंड वाइड कहिए या अवैध कहिए, घोषित करने की क्षमता केवल दो न्यायालयों को है, एक हमारा सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के तहत और एक हाई कोर्ट 226 के तहत। ये जो न्यायालयों को ये जो पावर दिया गया है कि वह किसी भी कानून को शून्य घोषित कर दें, इसी पावर को एक लाइन में जुडिशियल रिव्यू या न्यायिक समीक्षा या न्यायिक पुनर्विलोकन कहते हैं। तो बिहार में जो एपीओ में क्वेश्चन बना कि भारत में न्यायिक पुनर्विलोकन की शक्ति किन किन न्यायालयों में प्राप्त समाहित है, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट दोनों इनमें से कोई नहीं, तो दोनों सही होगा। हाई कोर्ट को किस पावर में, किस धार, किस अनुच्छेद में जुडिशियल रिव्यू करता है, 226, और सुप्रीम कोर्ट किसमें करता है, 32। अब अगला ये निचले न्यायालय को पावर नहीं है भाई, कोर्ट ऑफ सेशन और इसके <laughs> नीचे को, तो अगर सत्र न्यायालय या किसी नीचे का न्यायालय में कोई मामला चल रहा है और सत्र न्यायालय यानी कि अधीनस्थ न्यायालय, एक लाइन में कहा जाए, पूरा नाम न लिया जाए, सबऑर्डिनेट कोर्ट को ये लगता है, उसे प्रतीत होता है कि ये जो कानून है, जिस कानून के तहत हम अभियुक्त पर कार्यवाही कर रहे हैं, ये कानून तो फंडामेंटल राइट का वायलेशन करता है, हमारे मूल अधिकारों के विपरीत है। लेकिन हाई कोर्ट ने, जिसके वह अधीनस्थ हैं, या सुप्रीम कोर्ट ने आज तक इसे अवैध या शून्य घोषित न किया, नहीं किया है। तो निचला न्यायालय हाई कोर्ट से राय मांग लेगा कि हजूर आप बता दीजिए कि हमारी राय में तो ये कानून अवैध है, आपकी क्या राय है। तो यहीं उच्च न्यायालय को क्या किया जाता है, तीन सौ पंचानवे में निर्देश। उच्च न्यायालय विचार करेगा, विचार करके निचले न्यायालय को लिख पढ़कर भेज देगा। अगर उच्च न्यायालय ये कहता है कि ये धारा या प्रावधान वैध है, तब तो भाई कार्यवाही चलेगी आगे। और अगर उच्च न्यायालय कह दे कि हाँ तुमने सही कहा था, ये जो धारा या इसका कुछ भाग है हमारे मूल अधिकारों के क्या हैं, विपरीत हैं, तब तो कार्यवाही खंडित की जाएगी आपका। तो हाई कोर्ट में निर्देश भेजा गया तीन सौ पंचानवे में, कुछ राय मांग ली गई और हाई कोर्ट निर्देश भेज दिया आपका निचले न्यायालय को, और निचला न्यायालय दो सौ छियानवे कहती हैं कि निर्देश के अनुसार अब उस मामले का क्या करेगा, निपटारा। तो बस एक लाइन याद रखिएगा, इतना कॉन्सेप्ट कि निर्देश की धारा में तीन सौ पंचानवे और जो हाई कोर्ट निर्देश देगा, राय देगा, उसके अनुसार सबऑर्डिनेट कोर्ट उस मामले का क्या करेगा, निपटारा। अगली धारा बढ़ जाइएगा एक लाइन, कौन सी, तीन सौ छियानवे। अब रिवीजन आइए, आपका रिवीजन से एक क्वेश्चन बनता है और आपका तीन सौ संतानवे से लेकर आपका चार सौ पाँच तक है। पहले रिवीजन को समझिए, उसके बाद आपका रिवीजन में एक तो भाई दो तीन इधर धाराएँ याद करनी पड़ेंगी और कोई उपाय नहीं है पुनरीक्षण में। धारा के बाद जो आपको पढ़ना है, कुछ कंसेप्चुअल क्वेश्चन पढ़ने हैं जो बिहार में भी इस बार आए थे और वहीं लगातार आपका पूछा जाता है। पहला नियम, किसी मामले के पुनरीक्षण की शक्ति आपराधिक मामलों में किन न्यायालयों को प्राप्त है? तो दो ही न्यायालय हैं, याद करके जाइएगा, एक सत्र न्यायालय और दूसरा उच्च न्यायालय। फिर एक बार याद करके जाइएगा, पुनरीक्षण किस न्यायालय द्वारा किया जा सकता है? तो दे देगा सत्र न्यायालय, उच्च न्यायालय, दोनों, इनमें से कोई नहीं, तो क्या मारेंगे, दोनों। पहला क्वेश्चन। दूसरा, पुनरीक्षण कब किया जा सकता है? तो जहां अपील का प्रावधान हो, जहां अपील का प्रावधान न हो, दोनों, इनमें से कोई नहीं, तो दोनों ना मारिएगा। जिन मामलों में अपील नहीं हो सकती, रिवीजन केवल उन मामलों का ही हो सकता है। दूसरा क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है, फिर एक बार देखिए, रिवीजन किन मामलों का होगा, ये भी क्वेश्चन कई बार आ चुका है। जिन मामलों की अपील का सीआरपीसी के तहत संभव नहीं है, रिवीजन केवल उन्हीं मामलों का कराया जा सकता है, ये भी आ चुका है। तीसरा, रिवीजन का उद्देश्य क्या होता है? तो रिवीजन का उद्देश्य होता है कि निचले न्यायालय की कार्यवाही की वैलिडिटी की जांच करना। याद रखिए, वैधता की जांच करना। निचला न्यायालय दुर्भावना में कार्य तो नहीं किया, अपनी अधिकारता से बाहर जाकर कार्य तो नहीं किया, अनियमित कार्य तो नहीं किया, कहीं अल्ट्रा वायरस कार्य तो नहीं कर दिया। क्या निचले न्यायालय को ये कार्य करने की क्षमता थी? इस बात की क्या की जाती है सत्र न्यायालय या हाई कोर्ट द्वारा जांच? तो वैलिडिटी की जांच होती है।
रिवीजन के लिए सत्र न्यायालय या उच्च न्यायालय स्वप्रेरणा से, अपनी इच्छा से निचले न्यायालय से क्या मंगा लेता है? फाइल। निचले न्यायालय से स्वयं फाइल मंगा लेगा कि लाइए हम देखेंगे कि आपने जो आदेश या निर्णय दिया है वह गलत है कि सही। अगला, किस आदेश का, हाँ बताइए, तो सुमोटो बता ही गया, अभी तो बताया गया कि स्वप्रेरणा या सुमोटो अपनी इच्छा से निचले, अभी बेरेक्ट बताएंगे, निचले न्यायालय से क्या मंगाता है? फाइल। ये तो हमने अभी बताया एक मिनट पहले ही। फिर एक बार देखिए, अगला जो क्वेश्चन बनता है जो बिहार में बना था कि किस आदेश का रिवीजन नहीं हो सकता, तो इंट्रालोकोटरी ऑर्डर या अंतर्वर्ती आदेश। रट कर जाइए, किस आदेश का माने किस आदेश का पुनरीक्षण नहीं हो सकता, तो इंट्रालोकोटरी ऑर्डर या इसको हिंदी में कहते हैं अंतर्वर्ती आदेश या मध्यकालीन आदेश या वादकालीन आदेश। हिंदी में तीन नाम है, इंग्लिश में एक नाम इंट्रालोकोटरी ऑर्डर। अगला, पुनरीक्षण में न्यायालय क्या नहीं कर सकता? भाई ये भी खूब पूछा है। तो दोष मुक्ति के आदेश को उलटकर दोष सिद्धि में कन्वर्ट नहीं कर सकता। यानी कि अगर अभियुक्त को निचले न्यायालय ने बरी कर दिया था तो रिवीजन न्यायालय उस निर्णय को उलटकर कन्विक्ट या दोष सिद्ध अभियुक्त को नहीं कर सकता, ये याद रखिए। तो इन्हीं बातों को आपका सेक्शन, एक और बात आपका लास्ट में तब सेक्शन वाइज चला जाए, सेक्शन में कुछ बचा ही नहीं आपका, बस सेक्शन अब पढ़ाना है। अब जो नब्बे परसेंट क्वेश्चन है वैसे इसमें से आ जाने चाहिए, लेकिन एक क्वेश्चन और, अगर किसी मामले में अपील नहीं हो सकती थी, किसी पक्षकार ने अपील कर दी और न्यायालय को लगता है कि सद्भावना में अपील की गई है, दुर्भावना में नहीं, यानी कि आपका जानबूझकर गलती नहीं हुई, सद्भावना में, तो न्यायालय उस अपील को क्या मान सकेगा? रिवीजन का एप्लीकेशन, और अपील की एप्लीकेशन पर क्या कर सकेगा? रिवीजन।
तो यही बातें आपको सेक्शन वाइज पढ़नी है। तीन चार सेक्शन भी आपका तैयार रखना है। एक और क्वेश्चन बनता है कि क्या रिवीजन के मामले में पक्षकारों को सुनना बाध्यकारी है कि बाध्यकारी नहीं है? तो न्यायालय चाहे तो पक्षकारों को सुन भी सकता है और बिना सुने भी स्वयं जांच करके क्या कर सकता है, फैसला सुना सकता है। मुख्य उद्देश्य क्या होता है कि निचले न्यायालय के निर्णय इत्यादि आदेश, दंडादेश, निष्कर्ष की वैधता की क्या करना, जांच। इसके लिए दो रिट भी पढ़ना पड़ेगा, एक ससुरारी यानी कि आपका उत्प्रेषण और दूसरा प्रोविजन यानी कि प्रतिषेध। ये दोनों रिटें रिवीजन से ही जुड़ी हुई है। प्रतिषेध द्वारा, फिर एक बार समझिए, प्रतिषेध की रिट द्वारा अगर कोई अधीनस्थ न्यायालय अपनी अधिकारता से बाहर जाकर कोई कार्यवाही करता है तो उस कार्यवाही को रोक दिया जाता है और उत्प्रेषण द्वारा निर्णय दे दिया गया तो निर्णय को क्या किया जाता है, रद्द, कि आपका निर्णय क्या था, गलत। तो prevention is better than cure प्रतिषेध की रिट का है मामला, कि इलाज से परहेज बेहतर। और अब तो भाई आपका रोग हो ही गया, निर्णय दे दिया तो अब परहेज नहीं, उत्प्रेषण में ससुरारी में इलाज किया जाता है। अब यहाँ से आपका जो क्वेश्चन बनता है, बिहार में ही बनाया कि कौन से रिट मूल अधिकारों का पोस्टमार्टम करती है, तो आपका वैसे है आपका उत्प्रेषण, बेयर एक्ट में भी दिया है, नेचुरल जस्टिस इत्यादि बताया जाएगा, पांचों रिटें आगे तो आपका। लेकिन बिहार भाई ये नहीं माना, कोई और मान रहा है बिहार आयोग, लेकिन जो किताब इत्यादि में मिलता है इंटरनेट पर ससुरारी या उत्प्रेषण की रिट मिलती है। तो अब देखिए आपका बेयर एक्ट तीन सौ संतानवे से पढ़ लिया जाए पाँच मिनट में, तब अगला अध्याय शुरू किया है। देखिए थ्री नाइन सेवन पुनरीक्षण की शक्तियों का प्रयोग करने के लिए रिकॉर्ड मंगाना। तो बताइए पुनरीक्षण की शक्तियों का प्रयोग करने के लिए कौन रिकॉर्ड मंगा सकता है? तो पहला बताइए कौन कौन रिवीजन कर सकता है कोर्ट, कोर्ट ऑफ सेशन, और दूसरा कौन, हाई कोर्ट। तो अपने अधीनस्थ न्यायालय से क्या मंगा लेगा, रिकॉर्ड। चलिए रिकॉर्ड आ गया आपका।
इसके बाद 398 जांच करने का आदेश देने की शक्ति ये छोड़ दीजिएगा। अब तीन सौ निन्यानवे पूछा जाता है, सत्र न्यायालय की पुनरीक्षण की शक्तियां कहाँ दी गई हैं, तो तीन सौ निन्यानवे। फिर आपका उच्च न्यायालय की पुनरीक्षण की शक्तियां पिछली बार जे में बना था, चार सौ एक में आपका दी गई है। फिर एक बार देखिए, अब सेक्शन वाइज बस याद रखना है। सत्र न्यायालय की पुनरीक्षण की शक्ति तीन सौ निन्यानवे, उच्च न्यायालय की पुनरीक्षण की शक्ति पिछली बार आया था चार सौ एक। कम से कम दो धाराएं तो याद रखिए, थ्री नाइन नाइन और फोर जीरो वन। इसके बाद आपका चार सौ दो नहीं पढ़ना है आपका। इसके बाद चार सौ तीन एक बार बिहार में पूछा गया है कि क्या रिवीजन में पक्षकारों को सुनना वैकल्पिक है कि बाध्यकारी है? वैकल्पिक है, चाहे तो न्यायालय सुने पुनरीक्षण करते समय या सुनने से क्या कर दे इनकार। और चार सौ चार भी नहीं पढ़ना है। और जो भी पुनरीक्षण में फैसला आएगा, जहाँ से फाइल आई थी, फैसले की कापी प्रमाणित कापी के साथ फाइल क्या किया जाए, लौटा दिया जाए। तो लगभग समाप्त हो गया। मुख्य रूप से किस पर अटैक किया जाता है? वैलिडिटी पर, कि निचले न्यायालय ने अनियमितता से कार्य किया, निष्कर्ष निकाला गलत, उसे तलब नहीं करना चाहिए, या जो भी आपका निष्कर्ष है वही चुनौती दी जाती है। अब उतना समय नहीं है, नहीं तो और डिटेल में वैसे प्री के लिए नाइन्टी नाइन परसेंट कवर हो गया, इतने में आ जाना चाहिए जितना लेक्चर दिया गया। इसके बाद आइए अध्याय इकतीस से भी कभी काल एक क्वेश्चन बनता है। पिछली बार चार सौ छः से क्वेश्चन बना था, तो तीन तीन लाइन बस इधर याद रखिएगा सेक्शन। अब आइए अध्याय इकतीस आपराधिक मामलों का अंतरण, तीन चार सौ छः से लेकर चार सौ बारह। यहाँ से आपका एक क्वेश्चन बनने का चांस रहता है। लिखना चाहे तो अलग से लिख लीजिए, क्रम जरूर याद रखिए, एक क्रम से याद रखिएगा। चार सौ छः में सुप्रीम कोर्ट करता है, चार सौ सात में हाई कोर्ट, चार सौ आठ में कोर्ट ऑफ सेशन। तीन तो याद रखिए धारा मिलाने के लिए। तो फिर एक बार हम बता रहे हैं, उच्चतम न्यायालय आपराधिक मामलों का अंतरण किस धारा के तहत सीआरपीसी के करता है? पिछली बार आ चुका है फोर जीरो सिक्स। हाई कोर्ट की धारा के तहत फोर जीरो सेवन और कोर्ट ऑफ सेशन की धारा के तहत आपका चार सौ आठ। पहले भूमिका देखिए, उसके बाद इसमें थोड़ा अंदर से पढ़ना पड़ेगा क्योंकि एक दो बार अंदर से क्वेश्चन आपका बना है। उच्चतम न्यायालय कहाँ से कहाँ मामला भेज सकता है क्रिमिनल? तो एक राज्य के उच्च न्यायालय से दूसरे राज्य के उच्च न्यायालय। पॉइंट ही महत्वपूर्ण है। एक राज्य के सबॉर्डिनेट कोर्ट से दूसरे राज्य के सबॉर्डिनेट कोर्ट, यानी कि अगर कोई बनारस में मामला चल रहा है तो ये मामला सतना के एक जिला कोर्ट में भेज सकता है, सत्र न्यायालय इत्यादि में। ये केवल किसको पावर है? सुप्रीम कोर्ट नहीं, हाई कोर्ट नहीं, अपने राज्य के जिलों में भेज सकता है। जैसे इलाहाबाद हाई कोर्ट है तो बनारस से प्रयागराज भेज दे, बाहर नहीं सकता। और कोर्ट आप अपने ही एक मजिस्ट्रेट से क्या दूसरे मजिस्ट्रेट, और न्यायिक मजिस्ट्रेट अपने मजिस्ट्रेटों में प्रथम वर्ष एस सी जी एम के हैं और यहाँ, लेकिन सुप्रीम कोर्ट एक राज्य से दूसरे राज्य में मामला क्या कर सकता है? ट्रांसफर। यहाँ जो क्वेश्चन अभी हम बेरक शुरू करते हैं, यहाँ जो क्वेश्चन दो तीन पकड़ना है आपको। दूसरा किसके आवेदन पर पूछा जाता है, और तीसरा जो पूछा जाता है वह आपका अगर तंग या तुच्छ करने के लिए एप्लीकेशन दिया गया है तो सुप्रीम कोर्ट कितना कंपनसेशन लगा सकता है आवेदनकर्ता पर, हाई कोर्ट कितना लगा सकता है और कोर्ट ऑफ सेशन कितना लगा सकता है, वह रकम कभी काल पूछी जा सकती है। तो सेक्शन भूले ना। अब उसके बाद जो आपका मैंने पूछा जाता है कि किसके आवेदन पर, तो यहाँ से भी आपका बिहार और इत्यादि राज्यों में क्वेश्चन बना है। थोड़ा नियम अलग अलग है तीनों धाराओं में, मेन रूप से वही पढ़ना है। देखिए बेयर एक्ट की भाषा भाई, और जहाँ मैं कहूँगा वो अंडरलाइन करिए, अलग से लिख लीजिएगा। देखिए चार सौ छः कोरिलेट भी करना है इसको थोड़ा। संविधान में पूछा जाता है कि उच्चतम न्यायालय मामलों या अपीलों का ट्रांसफर किस अनुच्छेद के तहत करता है? एक सौ उनतालीस ए। कहीं लिख लीजिए संविधान में वन थर्टी नाइन ए के तहत। सिविल मामला में आए तो उच्चतम न्यायालय सीपीसी की धारा 25 के तहत 25।
सीपीसी की कौन सी धारा है? 25। अब देखिए बेरेट की भाषा, दो तीन टेक्निकल बातें आएंगी, थोड़ा सतर्क रहना है। मामलों और अपीलों को अंतरित करने की उच्चतम न्यायालय की शक्ति 406 में पहला खंड, जब कभी उच्चतम न्यायालय को यह प्रतीत कराया जाता है, माने बताया जाता है, महसूस कराया जाता है कि न्याय के उद्देश्यों के लिए, यानी कि जस्टिस के लिए, न्याय के उद्देश्यों के लिए यह समीचीन है, समीचीन माने आवश्यक है वर्तमान समय में, कि इस धारा के अधीन आदेश दिया जाए, तो वह निर्देश दे सकता है कि कोई विशिष्ट मामला या अपील, तो मामले का ट्रांसफ़र करता है विशिष्ट मामले का कि अपील का कि दोनों का, दोनों का कर सकता है। ये क्वेश्चन आ सकता है, विशिष्ट मामले का कि अपील का कि दोनों का, दोनों का। अ, हाँ, अपील एक उच्च न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय को, यानी कि एक राज्य के हाई कोर्ट से कहाँ भेज दे, दूसरे, ये केवल सुप्रीम कोर्ट को पावर है। या दूसरा ही पॉइंट आपका गलत होने का चांस रहता है और ये दूसरे ऑप्शन में आपका देता है कि या एक उच्च न्यायालय के अधीनस्थ दंड न्यायालय, यानी कि जैसे आपका प्रयागराज का अधीनस्थ सत्र न्यायालय जो भी हो, यहाँ से मामला या अपील को कहाँ भेज सकता है, दूसरे उच्च न्यायालय के अधीनस्थ न्यायालय को, या तो समान न्यायालय या उसके वरिष्ठ, जो क्या हो उस मामले में सक्षम, अक्षम को नहीं। फिर एक बार बेरक देखिए, या एक उच्च न्यायालय के अधीनस्थ दंड न्यायालय से दूसरे उच्च न्यायालय के अधीनस्थ समान या वरिष्ठ अधिकारिता वाले, नीचे वाले अधिकारिता वाले नहीं, या तो पैरल या उसके ऊपर अधिकारिता वाले दूसरे दंड न्यायालय को अंतरित कर दी जाए, तो सुप्रीम कोर्ट करता है न्याय की हत्या रोकने के लिए। कहाँ से कहाँ, अब याद करके जाइएगा, यही क्वेश्चन आपका बनता है। कई लोग बस ये जानते हैं कि एक हाई कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट, और दूसरा पॉइंट जो अंदर तक नहीं पढ़ा रहेगा गलत करके ही आता है। तो एक हाई कोर्ट के सबऑर्डिनेट कोर्ट से दूसरे हाई कोर्ट के कहाँ भेज सकता है, सबऑर्डिनेट, तो समान या वरिष्ठ, निचले नहीं, यानी कि जिसको क्या हो उस मामले में क्या हो, अधिकारता हो। दूसरा खंड देखिए, उच्चतम न्यायालय भारत के महान्यायवादी या हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर ही ऐसा कर सकता है। तो जो निचला शब्द है महान्यायवादी में महाधिवक्ता भी लिखा गया है, यानी कि क्वेश्चन बना कि उच्चतम न्यायालय मामलों या अपीलों का अंतरण करता है हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर, महाधिवक्ता के आवेदन पर, महान्यायवादी के आवेदन पर, उपर्युक्त सभी। तो उपर्युक्त सभी मार्क कराइए, क्योंकि नीचे महाधिवक्ता यानी कि एडवोकेट जनरल का भी क्या किया गया है उल्लेख। तो अब यहाँ जो क्वेश्चन बनता है देखिए आगे अंतर आएगा, इसीलिए हम बता रहे हैं। उच्चतम न्यायालय मामलों का अंतरण नहीं कर सकता, तो आपका नहीं कर सकता महाधिवक्ता के आवेदन पर, फिर दे देगा महान्यायवादी के आवेदन पर, हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर और सुमोटो या स्वप्रेरणा। तो इसमें क्या मार्क कराएंगे? सुमोटो। भाई सुमोटो से ही धारा में पावर नहीं है, यही आपका पॉइंट पकड़ना है। जबकि आगे सुमोटो से भी पावर मिलेगा हाई कोर्ट और कोर्ट ऑफ सेशन को। मेन पॉइंट यही है भाई, सुमोटो से नहीं कर सकता। मैं फिर एक बार बता रहा हूँ, सुमोटो आ जाए तो वही गलत है, अपना दिमाग ना लगा दीजिएगा, कानून का दिमाग लगाइएगा, यहाँ अपना नहीं। भले आपको लगे कि ये तो उल्टा नियम है, सुमोटो से high court court of session को पावर है और सुप्रीम कोर्ट की यहाँ पावर नहीं है, सुमोटो से करता है तो अनुच्छेद बत्तीस लागू होगा, एक सौ बयालीस भी बना है, तमाम अनुच्छेद हैं, कुछ भी कर दे, लेकिन यहाँ सुमोटो से इनहेरेंट पावर का प्रयोग कर सकता है एक सौ बयालीस में, सुमोटो से कोई दिक्कत नहीं है, बत्तीस में कर सकता है लेकिन यहाँ नहीं। खंड तीन भी है कि अगर उच्चतम न्यायालय को लगता है कि जो ये आवेदन दिया गया है ये तुच्छ या तंग प्रकृति का है तो आवेदनकर्ता पर कितना प्रतिकर लगा सकता है? एक हजार। और किसको दिलवा सकता है? जो आवेदन का क्या किया था? विरोध। तो प्रतिकर कितना लगा सकता है उसको रकम याद करिएगा, एक हजार। अब चार सौ सात आ जाइए, मामलों और अपीलों को अंतरित करने की हाई कोर्ट की शक्ति। तो हाई कोर्ट किस धारा के तहत क्रिमिनल मामलों और अपीलों को एक जिले से दूसरे जिले में ट्रांसफर करता है, दूसरे राज्य में नहीं? चार सौ सात में।
अब आइए हाई कोर्ट के लिए आपका संविधान में जोड़ लीजिएगा टू टू एट अनुच्छेद दो सौ अट्ठाईस और सिविल मामलों के लिए सीपीसी की धारा चौबीस। सिविल मामला पढ़ेंगे तो सीपीसी की धारा ट्वेंटी फोर, मैं बता दूँ। क्रिमिनल मामला पढ़ेंगे तो नहीं, आपका संविधान में अनुच्छेद 228 पढ़ना है और सीआरपीसी में 407। यहाँ दो तीन क्वेश्चन बनते हैं, हाई कोर्ट कहाँ से कहाँ भेज सकता है, किसके आवेदन पर भेजेगा, कि सुमोटो से, और फर्जी आवेदन दिया गया था तो कितना कंपनसेशन लगा सकता है। तीन ही क्वेश्चन बनते हैं। तो पहला देखा जाए, जब कभी उच्च न्यायालय को यह प्रतीत कराया जाता है तो उसके अधीनस्थ किसी दंड न्यायालय में ऋजु विचारण या आपका फेयर ट्रायल नहीं होगा, पक्षपात हो सकता है या असाधारण कठिन विधि प्रश्न उठने की संभावना है, या गवाह और पक्षकारों को सुविधा होगी कि भाई कहीं न कहीं एक जगह से दूसरी जगह क्या किया जाए, मामला ट्रांसफ़र किया जाए, तो ऐसी दशा में आपका उच्च न्यायालय या तो अपने यहाँ मंगा ले या एक ज़िले से कहाँ भेज दे, आपका दूसरे ज़िले में मामला अपील ट्रांसफ़र कर दे, या कह दे किसी मजिस्ट्रेट से कि आप न सुनिए कोई मामला, कोर्ट ऑफ सेशन को क्या करिए, करिए। तो ये हाई कोर्ट ट्रांसफ़र या इत्यादि करता है। अब खंड दो महत्वपूर्ण है, फिर सुप्रीम कोर्ट पर आ जाइए। सुप्रीम कोर्ट किसके आवेदन पर आपराधिक मामलों का ट्रांसफ़र करता था? महान्यायवादी यानी कि attorney general of India, advocate general of India, महाधिवक्ता, हितबद्ध पक्षकार और उपर्युक्त सभी। लेकिन आपका जब हाई कोर्ट आए तो थोड़ा नियम चेंज कर लीजिएगा। क्लाज टू आपका अच्छे से तैयार रखिएगा। उच्च न्यायालय किसके आवेदन पर मामलों या अपीलों का अंतरण कर सकता है, ये भी क्वेश्चन अच्छा बनता है। तो निचले न्यायालय की रिपोर्ट पर, हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर, सुमोटो या स्वप्रेरणा, अपनी इच्छा से, उपर्युक्त सभी। तो एक बार आपका दूसरा मॉडल बना है, देखिए उच्च न्यायालय 407 के तहत मामलों और अपीलों का ट्रांसफ़र करता है, निचले न्यायालय की रिपोर्ट पर फिर दे देगा स्वप्रेरणा से, दोनों इनमें से कोई नहीं। तो जब दो ऑप्शन आए, दोनों आए तो दोनों मारिए, और तीनों दे उपर्युक्त सभी दे तो तीनों आपका ये मारना है। कभी काल आपका निचले न्यायालय की रिपोर्ट पर हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर दोनों इनमें से कोई नहीं भी ऑप्शन आया है तो यहाँ क्या मारेंगे, दोनों। रट कर जाइए, फिर हम बता रहे हैं गलती यहाँ हो सकती है। हाई कोर्ट अंतरण करता है या तो निचले न्यायालय ने क्या भेजी हो रिपोर्ट, जैसे कि प्रयागराज का सत्र न्यायालय है, रिपोर्ट हाई कोर्ट को भेज दिया कि हजूर यहाँ अभियुक्त का विरोध अधिवक्ता कर रहे हैं, यहाँ किसी भी अधिवक्ता को अभियुक्त के पक्ष में खड़ा ही नहीं होने दे रहे हैं, अतः न्याय हित में यह आवश्यक है कि इस मामले को आप किसी दूसरे जिले में क्या करिए, ट्रांसफर। ये निचले न्यायालय की रिपोर्ट हो गई। हितबद्ध पक्षकार का आवेदन यानी कि जो पीड़ित हैं या जो अभियुक्त हैं वही आवेदन दे रहा है कि यहाँ से मामला क्या किया जाए, बहुत असुविधा या इत्यादि है, यहाँ न्याय मिल ही नहीं पाएगा। और तीसरा सुमोटो, हाई कोर्ट को लगता है कि इस जिले में न्याय नहीं हो पाएगा या दिक्कत है तो कहाँ भेज दे, आपका दूसरे जिले में। तो तीनों आ जाए, उपर्युक्त सभी आए तो क्या मारना है, उपर्युक्त सभी। ये क्वेश्चन दो तीन बार रिपीट किया है। तो अगर हाई कोर्ट को लगता है कि एप्लीकेशन तुच्छ या तंग करने के लिए दिया गया है अंतरण का, तो अंतरण का एप्लीकेशन खारिज और आवेदनकर्ता पर कितना कंपनसेशन, एक हज़ार। सुप्रीम कोर्ट भी कितना लगाता था, एक हज़ार। हाई कोर्ट भी कितना लगा सकता है, एक हज़ार। अब आइए चार सौ आठ, मामलों और अपीलों को अंतरित करने की सत्र न्यायालय की शक्ति। तो सत्र न्यायालय दूसरे जिले में नहीं भेजेगा, अपने ही जिले में एक जज के यहाँ से आपका दूसरे जज के यहाँ ट्रांसफ़र कर देगा। तो जो सत्र न्यायालय करेगा किसके आवेदन पर, तो खंड दो याद रखिएगा, वहीं हाई कोर्ट वाला ही चलेगा, या तो निचले न्यायालय की रिपोर्ट पर या हितबद्ध पक्षकार के आवेदन पर या सुमोटो अपनी प्रेरणा से मामले का क्या कर सकता है, ट्रांसफ़र। और अगर कोर्ट ऑफ सेशन में फर्जी आवेदन दिया गया तंग या तुच्छ आवेदन तंग करने के लिए तो कोर्ट ऑफ सेशन आवेदन खारिज करेगा और प्रतिकर की रकम कम कर लीजिएगा, यानी कि ये छोटे वाले हैं तो प्रतिकर की रकम भी क्या लगा सकते हैं, छोटे लगा सकते हैं। तो कितना प्रतिकर लगा सकता है, ढाई सौ, सही है ना। एक हज़ार की जगह कितना यहाँ रखा जाएगा, दो सौ पचास। तो तीनों याद रखिएगा, चार सौ छः, चार सौ सात और चार सौ आठ, गलत ना हो जितना बताया गया आपका। अब चार सौ नौ आपका ये नहीं पढ़ना है। चार सौ दस न्यायिक मजिस्ट्रेटों द्वारा मामलों का वापस लिया जाना, तो मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट मामला अपने यहाँ मंगा सकता है और स्वयं जांच विचारण कर सकता है। किस धारा में, चार सौ दस में ऐसा कर सकता है। चार सौ ग्यारह कार्यपालक मजिस्ट्रेटों द्वारा मामलों का, यानी कि डीएम आपका एडीएम इत्यादि से अपने यहाँ मामला मंगा सकते हैं या आपका मामला उनको क्या कर सकते हैं, सौंप सकते हैं कार्यपालक मजिस्ट्रेट। चार सौ बारह छोड़ दीजिए। अब आइए अध्याय बत्तीस शुरू किया जाए। अध्याय बत्तीस में आपका दंडादेश का निष्पादन, निलंबन, परिहार और लघुकरण, यानी कि अध्याय बत्तीस जो चलेगा चार सौ तेरह से लेकर और चार सौ आपका ये चौंतीस, चार सौ पैंतीस तक, चार सौ तेरह से लेकर चार सौ पैंतीस तक। इधर आपका छः सात धाराएं महत्वपूर्ण और धारा जो आपको पढ़नी है डिटेल में वो हम बता दें। एक तो चार सौ पन, चार सौ तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, ये महत्वपूर्ण है। उसके बाद आपका जो पूछा जाता है चार सौ इक्कीस पूछा जाता है, फिर चार सौ बीस, चार सौ पच्चीस भी पूछी गई है। फिर आपका जो मुख्य रूप से है चार सौ बत्तीस, चार सौ तैंतीस, चार सौ तैंतीस ए, यानी कि कम से कम सात आठ धा, एक चार सौ अट्ठाईस भी महत्वपूर्ण है भाई। एक है आपका चार सौ अट्ठाईस मुजराई या सेटाप भी पढ़ना है। तो इधर की धाराओं में सतर्क रहना है, छः सात धारा जरूर याद करके जाइएगा।
आइए पहले मृत्युदंडादेश देखा जाए। अब फिर एक बार क्रम दो मिनट बना बताइए, बनाइए, तब तो मृत्युदंडादेश देखा जाए। मृत्युदंड कौन दे सकता है? सुप्रीम कोर्ट भी, हाई कोर्ट भी, सत्र न्यायालय और अपर सत्र न्यायालय। सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट देता है तो कहीं पुष्टि की आवश्यकता नहीं, और हाई अगर सत्र न्यायालय, अपर सत्र न्यायालय देता है तो किसके द्वारा पुष्टि होगी? आपका हाई कोर्ट द्वारा, तभी आपका फांसी पर लटकाया जाए। इसके बाद आपका जब मृत्युदंड दिया गया है तो अब सीआरपीसी में डायरेक्ट आ जाया जाए और सीआरपीसी की 413 और 414 में डेथ वारंट जारी होता है, यानी कि डेथ वारंट और अन्य वारंट जारी होता है। 413, 414, 413 कब अप्लाई होगी, 414 कब अप्लाई होगी? तो जब आपका पुष्टि में मृत्युदंड इत्यादि दिया गया है तो 413, और पुष्टि के अलावा रिवीजन या अपील में मामला जब गया है तब 414। बस एक लाइन याद रखिए, अगर पुष्टि के लिए सत्र न्यायालय ने भेजा तो पुष्टि में चाहे दंड कम किया गया या मृत्युदंड बरकरार रखा गया, जो भी सजा दी गई उन सजाओं के पालन के लिए, निष्पादन के लिए जो वारंट जारी होगा 413 में, और रिवीजन या अपील में जो मामले गए या अपील हुई ही नहीं, उसमें कौन सी धारा काम करेगी? 414। तो दोनों में डेथ वारंट है। अगर पुष्ट कर दिया मृत्युदंड को हाई कोर्ट ने तो 413, अपील में मान लिया या रिवीजन में कि सही है तो 414। तो डेथ वारंट अन्य वारंट भी है, ये नहीं कि केवल डेथ वारंट, कारावास का वारंट, डेथ वारंट भी समाहित है, सभी वारंट। इसके बाद आपका 415 पूछा जाता है, उच्चतम न्यायालय की अपील की दशा में मृत्युदंडादेश के निष्पादन का मुलतवी किया जाना, स्थगित किया जाना। अब देखिए इसमें जब उच्च न्यायालय किसी अभियुक्त को मृत्युदंड देता है, चाहे अपील में या पुष्टि में या रिवीजन में, उससे हमें मतलब नहीं है। तो जब तक सुप्रीम कोर्ट में अपील का समय है, तीन माह होता है, नब्बे दिन, जब तक उच्चतम न्यायालय में अपील का समय है तब तक के लिए हाई कोर्ट उस मृत्युदंड के निष्पादन को मुलतवी कर देगा। मुलतवी मतलब स्थगित कर देगा, रोक देगा। तो अगर नब्बे दिन के अंदर अभियुक्त सुप्रीम कोर्ट में अपील में चला गया तो फिर मृत्युदंड क्या होगा? रुकेगा कि फांसी पर लटका दिया जाएगा? रुक जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया तो रिव्यू कराइए, फिर रिव्यू का रिव्यू कराइए, फिर भारत के राष्ट्रपति राज्यपाल के पास जाइए, राज्यपाल ने भी दया याचिका खारिज की, राष्ट्रपति ने खारिज की, फिर दया याचिका के को चुनौती दीजिए खारिजी का सुप्रीम कोर्ट। तो सुप्रीम कोर्ट रात में बैठ रहा है और जो राष्ट्रपति ने आदेश जारी किया है उसकी वैलिडिटी की अब क्या कर रहा है, रात में जांच। निर्भया कांड में भी साढ़े तीन चार बजे तक चलती रही सुनवाई, और तब इधर फांसी की तैयारी और उधर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई। अब सुप्रीम कोर्ट स्टे कर देता तो सारी तैयारी ध्वस्त हो जाती। जैसे कि आपका परीक्षा है, इधर आयोग परीक्षा की तैयारी कर रहा है, उधर डेट पर डेट केवल हाई कोर्ट लगा रहा है, जो ओवर एज हो चुके हैं, यानी कि मंशा रहती आपको रिलीफ देने का, तो आप एक दो डेट में दे देते। यानी कि आपका इस समय बिहार हाई कोर्ट सक्रिय हो गया है। आपका बिहार बिहार हाई कोर्ट लड़कों के फेवर में इतिहास रहा है, बहुत कम फैसला दिया है। और इस समय देख रहा हूँ मैं एक दो साल से हर एक फैसला आयोग के खिलाफ लड़कों के फेवर में ही आ रहा है, क्योंकि दस दस बारह बारह क्वेश्चन आयोग गलत जानता था, हाई कोर्ट कोई हस्तक्षेप नहीं करता था। भाई ये पुराना इतिहास देखिए, और लड़के परेशान हो जाते थे, सुप्रीम कोर्ट में जाने का पैसा नहीं है, हाई कोर्ट में ही चंदा एकत्रित करके किसी तरह लड़ा गया। लेकिन एपीओ वाले मामले में लग रहा है कि रिजल्ट निकालेगा आयोग, आपका सुप्रीम कोर्ट नहीं जाना चाहिए, जाएगा तो वहाँ भी तीसरी बार लतियाया जाएगा, बताया ही जा रहा है। तो फिर एक बार देखिए, तो आपका यानी कि बस एक लाइन कि हाई कोर्ट अगर मृत्युदंड देता है तो तुरंत फांसी पर नहीं लटकाया जाएगा। कब तक हाई कोर्ट ही रोक लगा देगा फांसी की सजा निष्पादन पर? जब तक कि सुप्रीम कोर्ट में अपील का क्या हो समय। तो सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट के निर्णय के अपील कर सकते हैं कितने दिन के अंदर? नब्बे दिन, तीन माह, वही नब्बे दिन।
नब्बे दिन होता है भाई, तो नब्बे दिन तक फांसी पर लटकाया जाएगा कि जेल में रखा जाएगा? जेल में। उसके बाद अगर अपील नहीं किया तो जो कोर्ट ऑफ सेशन दंड दिया था, हाई कोर्ट नहीं डेथ वारंट जारी करता, जो प्रथम बार न्यायालय दिया था निर्णय, वहीं क्या जारी करेगा? डेथ वारंट, ब्लैक वारंट, यानी कि जीवन को समाप्त करने का वारंट, सबसे खतरनाक वारंट होता है। इसके बाद 416 से भी क्वेश्चन बनता है, सेक्शन जरूर याद रखिए। गर्भवती स्त्री को मृत्युदंड का मुलतवी किया जाना, आपका 2008 में संशोधन भी हो चुका है और 31/12/2009 से ये लागू है। सतर्क ये रहना है कि अगर किसी स्त्री को मृत्युदंड दिया गया है और वह गर्भवती पाई जाती है तो उच्च न्यायालय उस स्त्री के मृत्युदंडादेश को लाइफ इम्प्रिजमेंट में कन्वर्ट कर सकेगा कि करेगा? भाई अगर हिंदी में कर सकेगा लिखा हो चेंज कर लीजिए, 2008 में करेगा बना दिया गया है। अगर किसी के बेयर एक्ट में हिंदी में कर सकेगा लिखा हो तो उसको कर सकेगा की जगह करेगा बना लीजिएगा, क्योंकि करेगा का मतलब कि अब हाई कोर्ट क्या है, बाउंड। तो कब बाउंड कर दिया गया? 2008 में, नीचे लिखा है। और ये संशोधन कब से लागू हुआ? तो 31/12/2009। तो इस प्रकार आपका ये मृत्युदंड 416 भी खूब पूछा जाता है, इसको आप जोड़ सकते हैं। पिछली बार जे में आया भी था, आईपीसी की धारा 299 का स्पष्टीकरण 3 से, आईपीसी की धारा 299 का एक्सप्लेनेशन 3 से जोड़ सकते हैं। और वहाँ ये है आपका कि अगर कोई स्त्री है और उसके गर्भ से बच्चे का कोई अंग बाहर निकला है, भले बच्चा पूरी तरह पैदा न हुआ हो या सांस न लिया हो, अगर बच्चा जीवित पैदा हो रहा था और कोई व्यक्ति ऐसा कार्य या लोप करता है जिससे बच्चा मर जाता है, तो भले वह पूरी तरह पैदा न हुआ हो, भले वह सांस न लिया हो, ऐसा व्यक्ति 299 में आपराधिक मानव वध का अपराध करता है, यह कहा जाएगा। तो अभी आईपीसी चलेगी भाई, 10 मिनट का ब्रेक रहेगा। आज से आईपीसी भी स्पीड बढ़ाया जाए। कितना तक हुआ? 416।
तो कल आपका वहीं 417 से उठाया जाएगा चार सौ चौरासी, और फिर बैक जो छूटे छूटे हैं आपका चैप्टर वह पढ़ाया जाएगा। पहले पूरा चार सौ चौरासी तक क्या किया जाए, लगातार इधर समाप्त। तो आपका अपील छूटा है और 300 से 327 गिरफ्तारी और आपका अन्वेषण, चार चैप्टर छूटा है। ठीक है, आपका दो दिन बहुत अच्छे से पढ़ाया जाए तो दो दिन लगेगा। तो आपका मान चलिए इधर, तो अभी आईपीसी भाई आपका दस मिनट बाद चलेगा। अब आईपीसी पर ज़्यादा ध्यान अब दिया जाए, सीआरपीसी लगभग आपका ज़्यादा हो गई।